नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Rankers gk यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चंस को एकदम डिटेल वाइज हिंदी व इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में कवर करने का प्रयास करेंगे। और इस वीडियो के अंदर मैंने 365 प्लस क्वेश्चंस को शामिल किया हुआ है और एक एक क्वेश्चन आप जब देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम की दृष्टि से हो जाता है। बस आपको इस वीडियो के अंत तक बने रहना है। अंत में जाकर मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग इस वीडियो को कैसे कंठस्थ ईजिली कर सकते हो तथा इस वीडियो की PDF आप कैसे प्राप्त कर सकते हो। जैसे ही आप इस वीडियो की PDF प्राप्त करोगे, इस वीडियो को कंठस्थ करने का तरीका भी मैंने आपको उसी के साथ बताया हुआ है, तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट कवर करना है, क्योंकि इस वर्ष 2023 के अंदर बहुत सी लेटेस्ट एक्टिविटीज ऐसी हुई हैं जो आपके एग्जाम से डायरेक्ट संबंध रखती हैं। तो एक भी क्वेश्चन को स्किप करने का प्रयास बिल्कुल मत करना, क्या पता वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में रखा मिले। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, 2023 में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ नील से सम्मानित किया गया है? तो यहां पर बात हुई है ऑर्डर ऑफ नील की। ये तो मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और मिस्र ने ही अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हाल ही में सम्मानित भी किया था। अब ये तो बात थी मिस्र की, लेकिन अब इसी के साथ जितने अन्य देशों के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वहां के सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिए गए हैं वे भी मैंने यहीं पर साथ के साथ ही क्लियर कर दिए हैं। अब इस तरह के क्वेश्चन में से जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा वो आपको यहीं से देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं। नंबर 1 पर आ जाता है grand cross of the legion of honour. ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है। नेक्स्ट है the grand companion of the order of Logohu, ये पपुआ न्यू गिनी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है companion of the order of Fiji, ये फिजी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है एबाक्ल अवार्ड, ये पलाऊ गणराज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट आ जाता है order of the Druk Gyalpo, ये भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है लीजन ऑफ मेरिट, ये अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है the king Hamad order of the Renaissance, ये बहरीन का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट है निशान इजुद्दीन सम्मान, ये मालदीव का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट आ जाता है ऑर्डर ऑफ सेंट एंड्रयू, ये रूस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। और नेक्स्ट है आपका ऑर्डर ऑफ जायद, ये संयुक्त अरब अमीरात, जिसे आप यूनाइटेड अरब अमीरात के नाम से भी जानते हैं, उसका सर्वोच्च नागरिक सम्मान हो जाता है। नेक्स्ट है grand collar of the state of फलस्तीन, ये फलस्तीन का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। और नेक्स्ट है आपका स्टेट ऑर्डर ऑफ गाजी अमीर अमानुल्लाह, ये अफगानिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान हो जाता है। और अंतिम आ जाता है आपका अब्दुल अजीज अल सऊद, ये सऊदी अरब का सर्वोच्च नागरिक सम्मान हो जाता है। तो इन सभी सर्वोच्च नागरिक सम्मान के अंदर से आपके एग्जाम में 100% रूप से एक ना एक क्वेश्चन जरूर देखने के लिए मिलेगा। तो यहां से एक क्वेश्चन मैं आपका पहले ही क्वेश्चन से कवर कर रहा हूं, तो आपको ये सभी सम्मान इसी तरह से इसी क्रम में नोट करने हैं तथा डेली रूप से इनको रिवाइज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, देख लेते हैं क्या है।
2023 में किस देश ने भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपने सर्वोच्च सम्मान grand order of the chain of yellow star से सम्मानित किया है? तो आप देख पा रहे होंगे grand order of the chain of yellow star, ये सुरीनाम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सुरीनाम एकमात्र ऐसा देश है जिसने 2023 के अंदर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है। तो इस वजह से ये क्वेश्चन और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पिचानवे ऑस्कर अवार्ड्स 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब किस फिल्म को दिया गया है? Which film has given the title of best picture at the ninety fifth Oscar award 2023? अब अगर नाइन्टी फिफ्थ ऑस्कर अवार्ड 2023 की अगर बात करूं तो इसके अंदर बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है everything everywhere all at once नामक मूवी को। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस फिल्म के निर्देशक हो जाते हैं डेनियल क्वान व डेनियल शेनट। यह एक अमेरिकी फिल्म है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और इसी अवार्ड के तहत अर्थात पिचानवे ऑस्कर अवार्ड 2023 के तहत ही सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला? तो ये दिया गया है ब्रेंडन फ्रेजर को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया? ये मिला है मिशेल योहो को। तो इतना फैक्ट आपको पिचानवे ऑस्कर अवार्ड 2023 से ध्यान रखकर चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटो शिखर सम्मेलन 2023 कहां पर आयोजित किया गया है? तो ये जो नाटो शिखर सम्मेलन 2023 है इसका आयोजन हाल ही में लिथुआनिया के विल्नियस नामक शहर में किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब नाटो से आप भलीभांति रूप से परिचित भी होंगे। नाटो की फुल फॉर्म हो जाती है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। अगर बात करूं 2023 में नाटो का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ, तो इस बार इसका 33वां संस्करण आयोजन किया गया था। बात करूं 32वां नाटो शिखर सम्मेलन 2022 के अंदर कहां पर आयोजित हुआ, क्योंकि कई बार आपसे पिछला सम्मेलन भी पूछा गया है। तो 32वां जो नाटो शिखर सम्मेलन 2022 में हुआ था वो मैड्रिड की राजधानी स्पेन के अंदर किया गया था। अब नाटो की स्थापना से भी संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन कई बार बने हैं, तो ये भी देख लेते हैं। नाटो की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को की गई थी। मुख्यालय कहां पर है? तो नाटो का मुख्यालय हो जाता है ब्रुसेल्स के अंदर। और महासचिव कौन है? तो वर्तमान में नाटो के महासचिव हो जाते हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। इतना फैक्ट आपको नाटो से ध्यान रखकर चलना है, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वीं बिम्स्टेक मंत्रिस्तरीय बैठक 2023 कहां पर आयोजित की गई है? तो ये जो 19वें नंबर की बिम्स्टेक मंत्रिस्तरीय बैठक 2023 के अंदर आयोजित हुई है, इसका आयोजन थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर बात करूं इस बैठक की अध्यक्षता किसने की, तो इस बिम्स्टेक मंत्रिस्तरीय बैठक की अध्यक्षता की थी थाईलैंड के उप मुख्यमंत्री डॉन परमद विनय ने। बात करूं भारत की तरफ से इसमें अध्यक्षता किसने की, तो भारत की तरफ से अध्यक्षता की थी भारत के विदेश राज्य मंत्री राजकुमार रंजन सिंह जी ने। तो इतना फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है। अब अगर बात करूं बिम्स्टेक के बारे में, तो बिम्स्टेक की पूरी फुल फॉर्म हो जाती है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic corporation. तो इसकी फुल फॉर्म से भी कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन बना है, तो ये भी आपको ध्यान रखनी है। बात करूं स्थापना कब हुई, तो बिम्स्टेक की स्थापना 6 जून उन्नीस को की गई थी। मुख्यालय कहां पर है? तो बिम्स्टेक का मुख्यालय हो जाता है बांग्लादेश की राजधानी ढाका के अंदर। बात करूं इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है, तो इसके कुल मिलाकर 7 सदस्य देश हो जाते हैं जो कि इसके नाम से ही स्पष्ट होते हैं। जैसे बी से बन जाता है बांग्लादेश, आई से बन जाता है इंडिया, एम से बन जाता है म्यांमार, एस से बन जाता है श्रीलंका, टी से बन जाता है थाईलैंड और ई और सी की जगह आपको ध्यान रखना है नेपाल और भूटान। तो ये 7 सदस्य देश हैं जो कि मैंने यहाँ पर भी लिखे हुए हैं। आपको ये सभी सदस्य देश व बिम्स्टेक के बारे में जितनी भी मैंने इन्फॉर्मेशन बताई है आपको वो सारी एक साथ ही नोट करनी है ताकि आपको एक भी क्वेश्चन इधर से उधर जाता हुआ ना दिखे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 2023 में इंटरपोल की 91वीं महासभा की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो इंटरपोल, जिसे आप इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी जानते हैं, इसकी 91वीं महासभा की मेजबानी 2023 के अंदर ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब बात कर लेते हैं इंटरपोल के बारे में। तो इंटरपोल, जैसा कि आप इसके नाम से ही स्पष्ट है, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 7 सितंबर 1923 को की गई। मुख्यालय इसका फ्रांस के लियोन नामक शहर में स्थित हो जाता है। बात करूं इंटरपोल के अध्यक्ष कौन है, तो इसके अध्यक्ष हो जाते हैं अहमद नासर अल रईसी। अब अगर बात करूं इंटरपोल के अंदर कितने सदस्य देश आते हैं, तो कुल मिलाकर एक सौ पचानवे सदस्य देश जो हैं वो इंटरपोल के सदस्य देश हो जाते हैं। तो इतना फैक्ट आपको इंटरपोल से भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीत लिया है? तो क्रिकेट विश्व कप 2023, जैसे कि आप सभी को पता है, भारत व ऑस्ट्रेलिया के बीच एक कड़ा मुकाबला देखने के लिए मिला तथा इस मुकाबले के अंदर क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीत लिया है तथा ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इस खिताब को भारत को हराकर जीता है। तो इसलिए विजेता टीम हो जाती है ऑस्ट्रेलिया और उपविजेता टीम हो जाती है भारत। आपको ये दोनों ही फैक्ट यहाँ पर ध्यान रखने हैं क्योंकि एग्जाम के अंदर आपसे विजेता टीम भी पूछ सकता है और उपविजेता टीम भी पूछी जा सकती है। तो विजेता टीम यहाँ पर मैंने बताई ऑस्ट्रेलिया और उपविजेता टीम हो जाती है इंडिया। तो दोनों ही फैक्ट आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब क्रिकेट विश्व कप 2023 की जब बात की है तो इससे बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को भी यहीं पर क्लियर करके चलेंगे, क्योंकि क्रिकेट विश्व कप अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, तो हर एक एग्जाम में यहां से क्वेश्चन बनना तय है। अब देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या बनता है। क्रिकेट विश्व कप फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 6 विकेट से हराकर विश्व कप का ताज हासिल कर लिया है। सर्वाधिक बार क्रिकेट विश्व कप विजेता कौन सी टीम है? तो ये भी ऑस्ट्रेलिया ही हो जाती है, जिसने अभी तक कुल मिलाकर 6 बार क्रिकेट विश्व कप को जीता है। कब कब जीता है? तो सबसे पहला इन्होंने क्रिकेट विश्व कप जीता था 1987 के अंदर, दूसरा 1999 के अंदर, तीसरा 2003 के अंदर, चौथा 2007 के अंदर, पांचवा 2015 के अंदर और अब जो छठा विश्व कप इन्होंने जीता है वो 2023 के अंदर इंडिया को हराकर जीता है। बात करूं भारत ने अब तक कितने बार क्रिकेट विश्व कप को जीता है, तो भारत के द्वारा अब तक 2 बार ही क्रिकेट विश्व कप जीता जा चुका है। पहला 1983 में कपिल देव की कप्तानी के तहत और दूसरा 2011 में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी के समय।
बात करूं क्रिकेट विश्व कप 2023 के अंदर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसे मिला, तो ये विराट कोहली को दिया गया है। फाइनल मैच में प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब किसे मिला, ये, ये ट्रेविस हेड को दिया गया है। और क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी किस शहर के द्वारा की गई, तो क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी भारत देश के द्वारा ही की गई है। क्रिकेट के इतिहास में पहली बार पूरा विश्व कप भारत में खेला गया है, यह भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। इस विश्व कप में कुल 48 मैच खेले गए, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इस पर स्टार मार्क करके चलना। 2023 में क्रिकेट विश्व कप का कौन सा संस्करण था, तो इस बार इसका 13वां संस्करण खेला गया है। कुल कितने देशों की टीम ने इसमें भाग लिया, तो कुल मिलाकर 10 देशों की टीम ने क्रिकेट विश्व कप 2023 तेरहवें विश्व कप में भाग लिया है। सर्वाधिक रन किस खिलाड़ी ने बनाए, तो सर्वाधिक रन बनाए थे विराट कोहली जी ने। सर्वाधिक विकेट किस खिलाड़ी ने लिए, तो सर्वाधिक विकेट लेने का खिताब मोहम्मद शमी के नाम हो जाता है। इसका आधिकारिक शुभंकर क्या रखा गया था, तो क्रिकेट विश्व कप 2023 का आधिकारिक शुभंकर रखा गया था ब्लेज और टोंग। तो इतना फैक्ट आपको इस विश्व कप 2023 से ध्यान रखना है, क्योंकि क्रिकेट विश्व कप 2023 से जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य बन सकते थे वे सभी मैंने आपके सामने यहां पर क्लियर कर दिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड, इससे हाल ही में वीर दास जी को सम्मानित किया गया है। वीर दास जी ने इंटरनेशनल एमी अवार्ड को हाल ही में जीत लिया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस कहां पर शुरू की गई है? तो एशिया की जो अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस है वो जम्मू के श्रीनगर नामक स्थान पर शुरू की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यह रेस कश्मीर के श्रीनगर से शुरू होकर तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक जाएगी तथा इसके अंदर जो कुल दूरी तय की जाएगी लगभग 3000 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो इस स्वरोजगार योजना को शुरू करने की घोषणा उत्तराखंड सरकार के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब जब बात उत्तराखंड की हुई है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, नकल विरोधी कानून उत्तराखंड के द्वारा ही पारित किया गया है और भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक भी उत्तराखंड ही स्थापित करेगा। 2025 तक उत्तराखंड को नशा मुक्त करने का भी लक्ष्य रखा गया है और ल्यूमिनस द्वारा भारत की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल फैक्ट्री जो है वो उत्तराखंड में ही बनाई जाएगी। और भारत और उज्बेकिस्तान के बीच जो प्रशिक्षण अभ्यास हुआ है जिसका नाम है डस्टलिक, यह भी उत्तराखंड के अंदर ही शुरू हुआ है। तो उत्तराखंड से बनने वाले इतने फैक्ट भी आपको ध्यान रखने हैं, क्योंकि उत्तराखंड अपने आप में एक चर्चित राज्य हो जाता है, तो इससे हमेशा क्वेश्चन बनता ही बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईएएफ अर्थात इंडियन एयरफोर्स यूनिट की कमान संभालने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो इंडियन एयरफोर्स यूनिट की कमान संभालने वाली पहली महिला बन चुकी हैं Shaliza Dhami. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ल्यूक फ्रीडन को किस देश का प्रधानमंत्री चुन लिया गया है? तो ये जो ल्यूक फ्रीडन है इन्हें हाल ही में लक्समबर्ग के प्रधानमंत्री चुन लिए गए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब कुछ अन्य देशों के प्रधानमंत्री व राष्ट्रपति से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां भी यहीं पर क्लियर करके चलेंगे।
जैसे कि अर्जेंटीना के राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इनका नाम है जेवियर माइली। स्पेन के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? पेड्रो साचेंग। मलेशिया के नए राजा कौन बने हैं? सुल्तान इब्राहिम। स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? रॉबर्ट फीको। मालदीव के राष्ट्रपति कौन बने हैं? मोहम्मद मोइजू। सिंगापुर के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? थर्मन षणमुगरत्नम। जिम्बाब्वे के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? एमरसन मंगावा। तो इतनी अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियों से भी आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिल सकता है, तो ये सभी भी आपको ध्यान रखनी है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने हर बच्चे के लिए हर अधिकारी अभियान शुरू किया है? तो इस अभियान की शुरुआत उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ अन्य फैक्ट भी देख लेते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में भारत का पहला जल विश्वविद्यालय भी खोला जाने वाला है और उत्तर प्रदेश ने ही 100% ओडीएफ प्लस कवरेज हासिल किया है। तो इतना फैक्ट आपको उत्तर प्रदेश से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? Which has become the first constitution literate district of India. तो पहला संविधान साक्षर जिला जो है वो केरल का कोल्लम जिला बन चुका है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब यहां से संविधान साक्षर का मतलब क्या हो जाता है ये चीज आपको बता देता हूं। संविधान साक्षर का मतलब है लोगों को भारत के संविधान के बारे में साक्षर किया जाना, अर्थात लोगों को भारत के संविधान के बारे में एजुकेट करना, ये चीज संविधान साक्षर का मतलब हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वास्थ्य का अधिकार लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो स्वास्थ्य का अधिकार अर्थात राइट टू हेल्थ बिल, इस विधेयक को लाने वाला भारत का पहला राज्य बन चुका है राजस्थान। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक राजस्थान के निवासियों को निजी प्रतिष्ठानों सहित अस्पतालों, क्लिनिकों और प्रयोगशालाओं में मुफ्त इलाज का अधिकार प्रदान करता है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी विभागों में 2030 तक 100% इलेक्ट्रिक वाहनों को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो ऐसा काम करने वाला भारत का पहला राज्य बनने वाला है Uttar Pradesh. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उत्तर प्रदेश ने फैसला लिया है कि उत्तर प्रदेश के जितने भी सरकारी डिपार्टमेंट है उन सभी विभागों के अंदर 2030 तक 100% इलेक्ट्रिक वाहनों को तैनात किया जाएगा। ये चीज आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने 2025 तक भारत का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य रखा है? तो 2025 तक भारत का जो पहला हरित राज्य होगा वो हिमाचल प्रदेश होने वाला है, अर्थात हिमाचल प्रदेश के द्वारा 2025 तक भारत का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो भारत का जो पहला उत्कृष्टता केंद्र है यह मेघालय की राजधानी शिलोंग के अंदर स्थापित किया जाने वाला है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वनडे विश्व कप में भारत के सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो वनडे विश्व कप के अंदर भारत के सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं मोहम्मद शमी। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार मिला है? Who has recently received the British Academy Award for 2023? तो 2023 के लिए ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार दिया गया है नंदिनी दास जी को। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस मेट्रो ने ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 को जीत लिया है? तो ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड जो है वो चेन्नई मेट्रो को दिया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यूनाइटेड किंगडम के ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन ने चेन्नई रेल मेट्रो लिमिटेड को ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 प्रदान किया है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित आठवें डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो आठवें नंबर का एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार है वो डॉक्टर पी वी सत्यनारायण जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने तलाक के लिए 6 महीने का वोटिंग पीरियड हटाकर कितना कर दिया है? तो जो 6 महीने का वोटिंग पीरियड होता था इसे हटाकर अब 0 दिन कर दिया गया है, अर्थात अब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तलाक के लिए कोई वोटिंग पीरियड नहीं रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में जारी फोर्ब्स की सूची के अनुसार दुनिया के सबसे ज्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो फोर्ब्स की सूची के अनुसार दुनिया के सबसे अधिक कमाई करने वाले खिलाड़ी हैं Cristiano Ronaldo. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फोर्ब्स ने दुनिया के 10 सबसे ज्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची जारी की है, जिनमें से टॉप 3 खिलाड़ी इस प्रकार हैं। पहले नंबर पर जैसा कि मैंने आपको बताया क्रिस्टियानो रोनाल्डो हो जाते हैं, जिनकी कुल कमाई 136 मिलियन डॉलर तय की गई है। नेक्स्ट दूसरे नंबर पर आ जाते हैं लियोनेल मेसी 130 मिलियन डॉलर के साथ, और तीसरे नंबर पर है किलियन एम्बापे, जिनकी कमाई 120 मिलियन डॉलर आंकी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एशिया की पहली महिला लोको पायलट का नाम क्या है जो अब वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करती है? तो वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट बनी है Surekha Yadav. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे लिपजिंग बुक पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो लिपजिंग बुक पुरस्कार 2023 जो है वो मारिया स्टेपानोवा को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और इन्हें यह पुरस्कार इनके कविता संग्रह गर्ल्स विदाउट क्लोथ्स के लिए दिया गया है। तो इतना फैक्ट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Mexico City Grand Premier League किसने जीत ली है? तो ये जो Mexico City Grand Premier League है इसको हाल ही में मैक्स वेरस्टेपन के द्वारा जीता जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब यहीं पर कुछ अन्य ग्रैंड प्रिक्स भी देख लेते हैं जो कि 2023 के अंदर काफ़ी चर्चा में भी रही हैं और काफ़ी एग्जाम्स में भी ये बार बार रिपीट हो चुकी हैं। पहले नंबर पर है इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसको हाल ही में मार्को बेचेंजी ने जीत लिया है। नेक्स्ट है सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसको हाल ही में कार्लोस सैंज जी ने जीत लिया है। नेक्स्ट है इटालियन ग्रैंड प्रिक्स 2023, ये मैक्स वेरस्टेपन के द्वारा जीती जा चुकी है। नेक्स्ट है डच ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसको भी मैक्स वेरेस्टेपन ने ही जीत लिया है। नेक्स्ट है बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसको भी मैक्स वेरेस्टेपन ने ही जीता है। नेक्स्ट है बेल्जियन ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसको भी हाल ही में मैक्स वेरेस्टेपन के द्वारा ही जीता गया है। तो ये सभी ग्रैंड प्रिक्स आपको ध्यान रखनी है, आपके एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग देख ही पा रहे होंगे, इस वीडियो के अंदर मैंने एक एक क्वेश्चन बिल्कुल सेलेक्टेड और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रखा हुआ है। तो आप लोग क्वेश्चंस का स्तर देखकर भी अंदाजा लगा सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें तथा अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर जरूर करें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये जो उनचासवें नंबर का जी सेवन शिखर सम्मेलन है, इसका आयोजन जापान के हिरोशिमा नामक शहर में किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 2023 में जी सेवन का उनचासवां संस्करण आयोजित किया गया है, जिसमें भारत की तरफ से अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई है। जी सेवन को पहले जी सिक्स के रूप में भी जाना जाता था, परंतु 1976 में कनाडा के शामिल होने के बाद इसे जी सेवन के नाम से जाना जाने लगा। पहला जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो पहले नंबर का जो जी सेवन शिखर सम्मेलन है वो 1975 के अंदर फ्रांस में आयोजित किया गया था। अब अगर बात करूँ जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 वाला कहाँ पर होगा, तो 2024 के अंदर जी सेवन शिखर सम्मेलन इटली के अंदर आयोजित होने वाला है। और जी सेवन शिखर सम्मेलन जो 2022 में हुआ था वो कहाँ पर हुआ? तो 2022 के अंदर जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन जर्मनी के अंदर किया गया था। तो इसी प्रकार से आपको 2022 का भी पता लग गया, 2023 का भी मैंने बता दिया और 2024 का भी मैंने बता दिया। तो इन तीनों सालों के जी सेवन शिखर सम्मेलन आपको ध्यान रखने हैं, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार-बार घूमता है। Next question, world happiness report 2023 में भारत को किस पायदान पर रखा गया है? तो विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 की यहाँ पर बात कर रहा है। इसके अंदर भारत को 126वां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर बात करूं वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 की, तो इसके अंदर जो सबसे अंतिम स्थान मिला है वो अफगानिस्तान को दिया गया है। 137 देशों की सूची में अफगानिस्तान को सबसे अंतिम पायदान पर रखा गया है, जैसा कि आप लोग यहां पर भी देख पा रहे होंगे। इसी के साथ कुछ अन्य सूचकांक को भी देख लेते हैं। वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या रही? तो इसमें भारत की रैंक रही थी 107। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या रही? तो इसके अंदर भारत की रैंक है चौथी। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या रही? तो इसके अंदर भारत को 13वां स्थान दिया गया है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत की रैंक क्या रही? तो जैसे कि मैंने आपको अभी बताया 126वीं रैंक इसके अंदर रही है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 में कर्नाटक को पहला स्थान मिला व उत्तर प्रदेश को अंतिम स्थान दिया गया है। तो ये फैक्ट भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो दोनों को ही आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में क्वाड शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो ये जो क्वाड शिखर सम्मेलन है 2023 के अंदर इसका आयोजन जापान के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको बताऊं क्वाड के अंदर कितने सदस्य देश आ जाते हैं, तो क्वाड के कुल मिलाकर 4 सदस्य देश हैं। पहला भारत, दूसरा अमेरिका, तीसरा जापान व चौथा आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाता है।
तो ये चार सदस्य देश क्वाड के सदस्य देश हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सरकार ने कब तक 100 मिलियन टन कोयले को गैसीकृत करने का लक्ष्य रखा है? तो यह लक्ष्य सरकार के द्वारा 2030 तक रखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 के पदक तालिका में शीर्ष 3 पर किन राज्यों को स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, अर्थात महाराष्ट्र, हरियाणा व मध्य प्रदेश। अर्थात इसमें पहला स्थान महाराष्ट्र को दिया गया, दूसरे स्थान पर हरियाणा को रखा गया व तीसरा स्थान इसमें मध्य प्रदेश को दिया गया है। तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की अगर बात करूं तो इसका आयोजन मध्य प्रदेश के अंदर किया गया था। संस्करण की अगर बात करूं तो संस्करण अगर आपसे पूछे तो आपको बताना है इसका पांचवा संस्करण 2023 में खेला गया है। पहले स्थान पर इसमें महाराष्ट्र को रखा गया, दूसरा स्थान इसमें हरियाणा को दिया गया व तीसरे स्थान पर इसमें मध्य प्रदेश को रखा गया है। तो ये सभी फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2022 के लिए जो सरस्वती सम्मान मिला है वो शिवशंकरी जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और शिवशंकरी जी को यह सम्मान इनके उपन्यास सूर्यवंशम के लिए दिया गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो व्यास सम्मान 2022 जो है वो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीत लिया है? तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जो है वो मोक्ष राय जी को मिल चुका है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2023 का खिताब जीतने वाली टीम कौन सी रही है? तो आईपीएल 2023 का खिताब जिस टीम ने जीता है उसका नाम है Chennai Super Kings. Option number 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चेन्नई सुपर किंग्स ने इस खिताब को गुजरात टाइटंस को हराकर जीता है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं आईपीएल 2023 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है, तो इस बार इसका 16वां संस्करण आयोजित किया गया है। विजेता रही है चेन्नई सुपर किंग्स, उपविजेता हो जाती है गुजरात टाइटंस। ऑरेंज कैप किस खिलाड़ी को मिली? तो ऑरेंज कैप मिली है शुभमन गिल को और पर्पल कैप मिली है मोहम्मद शमी को। तो इतना फैक्ट भी आपको आईपीएल 2023 से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार जीत लिया है? तो अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार जो है वो थलप्पिल प्रदीप जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इसी के साथ कुछ अन्य अवार्ड को भी यहीं पर क्लियर कर लेते हैं। जैसे प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार 2023 किसे मिला है? तो ये माइकल रोसेन को दिया गया है। साहित्य अकादमी अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये प्रिया ए एस को सम्मानित किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी को मिस्र के सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया गया है। ये चीज मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन में क्लियर कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय भवन कहां पर बनाया गया है? तो दुनिया का जो सबसे बड़ा कार्यालय भवन है वो भारत के अंदर ही बनाया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
यह बिल्डिंग हीरा निर्माण के लिए प्रसिद्ध गुजरात के सूरत शहर में बनाई गई है। इस इमारत का नाम डायमंड बोर्स रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम क्या रखा गया है? तो चंद्रयान 3, जैसे कि आप सभी जानते हैं, चंद्रमा पर भारत का तीसरा मिशन है और चंद्रयान 3 के हाल ही में लैंडर का नाम रखा गया है विक्रम। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये तो बात थी लैंडर की। चंद्रयान 2 के लैंडर का नाम भी विक्रम ही था, उसी के नाम पर चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम भी विक्रम ही रखा गया है। यह नाम विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। रोवर की अगर बात करूं तो रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है, जो कि चंद्रयान 2 के रोवर के नाम पर ही रखा है। बात करूं मिशन चंद्रयान 3 को कहां से लॉन्च किया गया, तो इसको सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया, तो इसको L V M three M four rocket या फिर आप कह सकते हो एल वी एम थ्री नामक रॉकेट से लॉन्च किया गया था। थीम क्या रखी गई थी, तो मिशन चंद्रयान की थीम थी साइंस ऑफ द मून. अब चंद्रयान मिशन से बनने वाले तीन बेसिक क्वेश्चन ऐसे हो जाते हैं जो आपसे किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे भारत का पहला चंद्र मिशन कब लॉन्च किया गया था, तो ये 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। भारत का दूसरा चंद्र मिशन कब लॉन्च हुआ, तो ये 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया। और भारत का तीसरा चंद्र मिशन कब लॉन्च हुआ, तो ये 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है। तो ये सभी फैक्ट आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, सभी को आपको क्रम वाइज नोट करना है। अब इसी के साथ चंद्रमा से जुड़े कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य को भी यहीं पर क्लियर कर लेते हैं जो आज तक हर एक एग्जाम में रिपीट हुए हैं। पहले नंबर पर है चंद्रमा का व्यास कितना है, तो चंद्रमा के व्यास की अगर बात करूँ तो ये हो जाता है 3475 किलोमीटर। चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना है, तो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण जो है वो पृथ्वी का 1/6 है। चंद्रमा पृथ्वी से कितनी दूर है, तो 3,84,400 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हो जाता है। सबसे पहले चंद्रमा के धरातल पर उतरा मानव अंतरिक्ष यान कौन सा था, तो इसका नाम है अपोलो 11, जो कि नासा के द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में भेजा गया था। सबसे पहला मानव रहित अंतरिक्ष यान चंद्रमा के धरातल पर कब उतारा गया था, तो ये इसे 1966 में उतारा गया, जो कि सोवियत संघ रूस के द्वारा भेजा गया था, जिसका नाम था लूना 2। हम चंद्रमा के धरातल का कितने परसेंट हिस्सा देख सकते हैं, तो हम चंद्रमा का कुल मिलाकर 59% हिस्सा ही देख सकते हैं, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला व्यक्ति कौन था, तो चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे नील आर्मस्ट्रांग, जिसे नासा के द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में मिशन अपोलो 11 के तहत भेजा गया था। चंद्रमा किसका प्राकृतिक उपग्रह है, तो चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। और very very most important question है, चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो चंद्रमा के अध्ययन को सेलेनोलॉजी कहा जाता है। कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। Next question, Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार किसे दिया गया है, तो इस पुरस्कार से हाल ही में लियोनेल मेस्सी को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की उपविजेता टीम कौन सी रही है? तो ध्यान से देखना, यहाँ पर उपविजेता टीम के बारे में पूछा है। तो पंद्रहवां हॉकी विश्व कप जो है इसकी उपविजेता टीम हो जाती है बेल्जियम, अर्थात जर्मनी ने इस हॉकी विश्व कप में बेल्जियम को हराकर यह खिताब जीता था। तो उपविजेता हो जाती है बेल्जियम, वह विजेता हो जाती है जर्मनी। बात करूं पंद्रहवें हॉकी विश्व कप का आयोजन कहाँ हुआ, तो आयोजन हुआ था ओडिशा के राउरकेला के बिरसा मुंडा नामक स्टेडियम में। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो इस गांधी शांति पुरस्कार 2021 से गीता प्रेस गोरखपुर को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम हो जाती है ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑस्ट्रेलिया ने इस टेस्ट चैंपियनशिप के अंदर भारत को हराकर यह चैंपियनशिप जीती है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और संस्करण की अगर बात करूं तो इस बार इसका दूसरा संस्करण खेला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the chain of the yellow star से सम्मानित किया गया है? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया है, आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, एडगर रिकविंस किस देश के पहले समलैंगिक राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये जो एडगर रिंकेविंस है ये हाल ही में लताविया के राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब कुछ अन्य देशों के राष्ट्रपति को एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, जैसे ब्राजील के नए राष्ट्रपति कौन बनाए गए हैं? तो लूला डी सिल्वा। नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बनाए गए हैं? रामचंद्र पोंडेला। और न्यूजीलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? क्रिस हिपकिंस। नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? बोला टिनुबू। तो इतनी अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां आपको ध्यान रखनी है। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं आपके एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाते हैं। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट ना हो, तो एक भी क्वेश्चन को स्किप बिल्कुल मत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। वर्ष 2023 में शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन का मेजबान देश कौन सा रहा है? तो 2023 में जो शंघाई सहयोग संगठन का शिखर सम्मेलन हुआ है वो भारत के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये तो बात हुई एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की कि इसका आयोजन भारत में हुआ है। अब देख लेते हैं एससीओ की स्थापना कब हुई। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे के अंदर की गई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? तो शंघाई सहयोग संगठन का मुख्यालय बीजिंग के अंदर स्थित हो जाता है। सदस्य देश कितने हैं? तो एससीओ के कुल मिलाकर 9 सदस्य देश हो जाते हैं। अभी तक कुल मिलाकर 8 सदस्य देश हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में ईरान के शामिल होने के बाद इसमें कुल 9 सदस्य देश शामिल हो चुके हैं। पहला है चीन, दूसरा है कजाकिस्तान, तीसरा है किर्गिस्तान, चौथा है रूस, पांचवा है तजाकिस्तान, छठा है उज्बेकिस्तान और सातवां हो जाता है भारत, आठवां है पाकिस्तान और अब ईरान भी इसका सदस्य देश बन चुका है, तो नौवां सदस्य देश हो जाता है ईरान। ये आपसे पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय विदेश मंत्रालय ने सूडान में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन कावेरी, जिसके द्वारा सूडान में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस निकाला जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इसी के साथ कुछ अन्य ऑपरेशंस को भी यहीं पर देख लेते हैं। जैसे यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की गई थी। तुर्की में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत की गई थी। ठीक इसी प्रकार से ऑपरेशन देवी शक्ति की शुरुआत अफगानिस्तान में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए की गई थी। तो इन तीनों ऑपरेशन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनना तय है, तो ये भी आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस भारतीय व्यक्ति को यूट्यूब का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? तो यूट्यूब अर्थात यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं Neil Mohan. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ ट्विटर के नए सीईओ भी आपको ध्यान रखने हैं, जिनका नाम है लिंडा याकरीनो। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सफलतापूर्वक लॉन्च होने वाला पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट कौन सा है? तो इसका नाम हो जाता है Terran one. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणित का नोबेल पुरस्कार कहा जाने वाला एबल पुरस्कार 2023 में किसे प्रदान किया गया है? तो एबल पुरस्कार 2023 जो है वो लुइस कैफरेली को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये अर्जेंटीना के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 की यहाँ पर बात हुई है। इसके अंदर भारत को 161वां स्थान दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जबकि पहले स्थान पर इसमें नॉर्वे को रखा गया और आखिरी स्थान इसमें उत्तर कोरिया को दिया गया है। बात करूं इस सूचकांक को जारी करने वाली संस्था का क्या नाम है, तो जारी करने वाली संस्था है विदाउट बॉर्डर्स, जिसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में स्थित हो जाता है। अब अगर बात करूं 2022 में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की रैंक क्या रही थी, तो 2022 में इसकी रैंक रही थी 150 और 2023 में इसकी रैंक क्या रही है, 2023 में रैंक रही है 161। ये दोनों ही फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा बना है? तो विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बन चुका है सिद्धारुद्धा स्वामी हुबली रेलवे स्टेशन, जो कि कर्नाटक के अंदर स्थित हो जाता है। इसकी कुल लंबाई 1.5 किलोमीटर तय की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर कहां पर स्थापित किया जा रहा है? तो भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर जो है वह उत्तराखंड के अंदर स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं BVR Subrahmanyam. Option number बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं नीति आयोग की, तो इसके उपाध्यक्ष की भी नियुक्ति हाल ही में हुई है, जिनका नाम है सुमन के बेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है? तो 12वें नंबर का विश्व हिंदी सम्मेलन जो है उसका आयोजन फिजी के नाड़ी शहर में किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो 10 जनवरी को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है।
10 जनवरी 1975 को नागपुर में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन हुआ था। इसी कारण से प्रतिवर्ष तभी से विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया जाने लगा। Next question, global quality infrastructure index 2021 में भारत को वैश्विक स्तर पर कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये जो ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 है, इसके अंदर भारत को वैश्विक स्तर पर 10वां स्थान प्राप्त हो चुका है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस सूचकांक के अंदर एक सौ चौरासी देशों को शामिल किया गया था। इस इंडेक्स में जर्मनी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। अब भारत की अगर बात करूं तो भारत को इसमें 10वां स्थान प्राप्त हुआ है, जैसा भी मैंने आपको बताया है। अब देख लेते हैं कुछ अन्य सूचकांक को। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत की स्थिति क्या रही? जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, एक सौ इकसठवां स्थान इसमें दिया गया है। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत की स्थिति क्या रही? तो एक सौ छब्बीसवां स्थान इसके अंदर दिया गया है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो एक सौ सत्ताईसवां स्थान दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत को क्या स्थान मिला? तो इसके अंदर बयालीसवां स्थान दिया गया है। तो ये सभी रैंक आपको ध्यान रखनी है। इन सूचकांक से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन बनते रहते हैं, तो ये सभी आपको नोट करके चलने हैं। Next question, Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार है, ये डॉक्टर पैगी मोहन को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं रिक्की केज के बारे में, तो 3 बार ग्रैमी अवार्ड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय हैं रिक्की केज। बात करूं पंडित रविशंकर के बारे में, तो ग्रैमी अवार्ड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो उनका नाम है पंडित रविशंकर। बात करूं राखी कपूर के बारे में, तो राखी कपूर वही महिला है जिन्हें गोल्डन बुक अवार्ड 2023 से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2022 की विजेता आर बोनी गैब्रियल का संबंध किस देश से है? तो आर बोनी गैब्रियल जो है ये इकहत्तरवें नंबर की मिस यूनिवर्स 2022 की विजेता बनी है। इनका संबंध संयुक्त राज्य अमेरिका से हो जाता है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और इनसे पहले जो सत्तरवीं मिस यूनिवर्स बनी थी उनका नाम है हरनाज संधू, ये चंडीगढ़ की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला सैन्य अधिकारी कौन बनी है? तो इनका नाम है captain Shiva Chauhan. Option number 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, Khelo India university games 2023 की पदक तालिका में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? तो इसकी पदक तालिका में पंजाब यूनिवर्सिटी को शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको डिटेल में बताऊं, Punjab university Khelo India university games 2023 की पदक तालिका में 26 स्वर्ण, 17 रजत व 26 कांस्य पदक जीतकर कुल उन, कुल 69 पदक के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया है। बात करूं खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का शुभंकर क्या रखा गया, तो शुभंकर था जीतू। संस्करण की अगर बात करूं तो 2023 में इसका तीसरा संस्करण खेला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एनजीटी के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो एनजीटी, जिसे आप नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल अर्थात राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के नाम से भी जानते हैं, इसके नए अध्यक्ष बने हैं जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला भारत कौन से नंबर का देश बन चुका है? तो चंद्रमा के ऊपर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला भारत चौथे नंबर का देश बन चुका है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जबकि पहले स्थान पर इसमें यूएसए को रखा गया, दूसरा स्थान इसमें चीन का है और तीसरा स्थान इसमें रूस का हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत कौन से नंबर का देश बना है? तो क्वेश्चन में अंतर है, दोनों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत जो है वो पहले नंबर का देश बन चुका है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य को प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया गया है? तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश राज्य को प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट कहां से लॉन्च होगा? तो दुनिया का जो पहला थ्री डी रॉकेट है वो श्री हरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी 2.0 नामक योजना को शुरू किया है? तो इस योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सबसे पहले मतदाता श्याम शरण नेगी का हाल ही में निधन हो चुका है, वे किस राज्य से संबंधित है? तो श्याम शरण नेगी जो हैं ये आजाद भारत के पहले मतदाता हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ है और ये हिमाचल प्रदेश के किन्नौर के रहने वाले हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। 106 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया है? तो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार जो है वो डॉक्टर माधव हाड़ा को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल अवार्ड्स 2023 जीतने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका सही आंसर हो जाता है तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली यूनिकॉर्न कंपनी कौन सी बन चुकी है? तो भारत की जो पहली यूनिकॉर्न कंपनी है वो बनी है जेप्टो। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल वन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है। ये दुनिया भर में अब तक कौन सा सौर मिशन है? तो अगर आदित्य एल वन सौर मिशन की बात करूं तो ये दुनिया का तेईसवां सौर मिशन हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अंबेडकर साहब की भारत की सबसे ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाता है तेलंगाना। अर्थात तेलंगाना के अंदर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भारत की सबसे ऊंची प्रतिमा बनाई गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनरेगा श्रमिकों के लिए कल्याण कोष शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो भारत का पहला राज्य बन चुका है केरल। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र कहां पर बनाया जाएगा? तो राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र की स्थापना नई दिल्ली के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधार से जुड़ा जन्म पंजीकरण शुरू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन सा बना है? तो आधार से जुड़ा जन्म पंजीकरण शुरू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य बन चुका है नागालैंड। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने भारत में भूकंप चेतावनी की शुरुआत की है? तो भूकंप चेतावनी की शुरुआत भारत के अंदर गूगल नामक कंपनी ने की है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ जिसे आप इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के नाम से भी जानते हैं, इसकी पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बन चुकी हैं PT Usha. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगवान की आत्मकथा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस पुस्तक को हाल ही में लेना कुमार जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं Ajit Kumar Mohanty. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे पहले भारतीय कौन हैं जिन्हें सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान the grand order of the chain of yellow star मिला है? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको तीसरी बार कवर कराया है अब, तो इस क्वेश्चन का आंसर है Draupadi Murmu. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की 100% पॉसिबिलिटी बन रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में देश के नए पृथ्वी विज्ञान मंत्री कौन बनाए गए हैं? तो देश के नए पृथ्वी विज्ञान मंत्री बने हैं Kiren Rijiju. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत जो है वो भारतीय थल सेना के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? तो भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बन चुके हैं Praveen Kumar Srivastava. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा कहां पर बनाया जा रहा है? दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा जो है वो लद्दाख के न्योमा बोल्ट नामक स्थान पर बनाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन और ओबीसी का दर्जा देने की मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर हो जाता है झारखंड। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार ने युद्धग्रस्त यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों व छात्रों को भारत लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको अभी बताया था। इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा के तहत ही यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों व बच्चों को वहां से निकाला जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे सुरक्षा बल जिसे आप आरपीएफ के नाम से भी जानते हैं, इसके द्वारा महिलाओं तथा बच्चों को तस्करों से बचाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया है? तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन आहट। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे सुरक्षा बल द्वारा ट्रेनों में अवैध तंबाकू और अवैध शराब की तस्करी रोकने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया है? तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन सतर्क। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में पिछले कुछ दिनों में ऑपरेशन से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो मेन मेन ऑपरेशन मैंने आपके लिए निकाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने प्रधानमंत्री जन धन योजना के 100% कवरेज का वित्तीय समावेशन हासिल किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है तेलंगाना। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के नए अध्यक्ष बने हैं Kalikesh Narayan Singh. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में देश का पहला क्वांटम कंप्यूटिंग आधारित टेलीकॉम नेटवर्क लिंक कहां पर शुरू हुआ है? तो इसकी शुरुआत नई दिल्ली के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में मेरा बिल मेरा अधिकार योजना की शुरुआत की गई है? तो इस योजना को हाल ही में हरियाणा के अंदर शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहां पर स्थापित की गई है? तो विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा जो है वो नई दिल्ली के अंदर ही स्थापित की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला ड्रोन प्रशिक्षण केंद्र किस राज्य में खोला गया है? तो इसकी शुरुआत तमिलनाडु के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बीआरओ ने कहां पर दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का निर्माण कार्य शुरू किया है? तो बीआरओ अर्थात बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का निर्माण कार्य लद्दाख के अंदर शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय मूल के किस व्यक्ति को टेस्ला कंपनी का चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया गया है? तो टेस्ला के जो नए चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बने हैं उनका नाम है Vaibhav Taneja. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने पूरे देश में ई ट्वेंटी ईंधन प्रणाली लागू करने का लक्ष्य कब तक तय किया है? तो केंद्र सरकार के द्वारा पूरे देश के अंदर ई ट्वेंटी ईंधन प्रणाली लागू करने का लक्ष्य 2025 तक रखा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में भारतीय खिलाड़ियों ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो यहाँ पर बात हुई है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की। इसके अंदर भारतीय खिलाड़ियों ने कुल मिलाकर 26 मेडल जीते हैं। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो पूछता है कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का कौन सा संस्करण खेला गया है? तो इसका 31वां संस्करण इस बार खेला गया है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आयोजन कहाँ पर हुआ? तो इनका आयोजन चीन के चेंगदू में हुआ था। पदक तालिका में पहला स्थान किसे मिला? तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में पहला स्थान भी चीन को ही प्राप्त हुआ है। कुल कितने पदक जीते हैं चीन ने? तो चीन ने कुल मिलाकर 178 पदक जीते, जिनमें से 103 गोल्ड, 40 सिल्वर व 35 ब्रॉन्ज मेडल हो जाते हैं। अब अगर बात करूं भारत ने इसमें कुल कितने पदक जीते, तो भारत ने जैसा कि मैंने आपको बताया 26 पदक जीते हैं, जिनमें से 11 गोल्ड, 5 सिल्वर व 10 ब्रॉन्ज मेडल हो जाते हैं तथा इसी के साथ 26 मेडल जीतकर भारत का पदक तालिका में 7वां स्थान प्राप्त हो चुका है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन शक्ति के चौथे संस्करण का शुभारंभ किया है? तो जैसा कि मैं आपको इस क्वेश्चन को पहले भी करा चुका हूं, मिशन शक्ति के चौथे संस्करण का शुभारंभ जो है वो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों एक एक क्वेश्चन को बिल्कुल आराम से तसल्लीपूर्वक क्लियर करते हुए चलेंगे ताकि आपको क्वेश्चन समझने में कोई भी परेशानी ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ओडीआई क्रिकेट इतिहास में 300 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ओडीआई अर्थात जो आपका वनडे मैच होता है, इसी ओडीआई क्रिकेट के इतिहास में अब तक 300 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज रोहित शर्मा जी बन चुके हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डेनियल नोबोआ कहाँ के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये जो डेनियल नोबोआ हैं ये हाल ही में इक्वाडोर के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों जैसे कि आप सभी लोग जानते ही होंगे, दिल्ली पुलिस में लेटेस्ट नियुक्तियां बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हैं। कई बार लेटेस्ट नियुक्तियों से हूबहू क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिले हैं, तो बिल्कुल भी एक भी क्वेश्चन को हल्के में मत लेना। दिल्ली पुलिस का एग्जाम हर एक बच्चा क्लियर नहीं कर पाता। हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में टू प्लस टू वार्ता का आयोजन किया है? तो very very most important question हो जाता है। टू प्लस टू वार्ता का आयोजन हाल ही में भारत व ब्रिटेन के मध्य किया गया है और यह वार्ता नई दिल्ली के अंदर आयोजित हुई है, इसलिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में विश्व का नंबर वन पंक्चुअल एयरपोर्ट कौन सा बना है? तो विश्व का सबसे नंबर वन पंक्चुअल एयरपोर्ट बन चुका है Kempegowda international airport. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? तो ये जो आपका ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स है इसके अंदर डेनमार्क को शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जमीनी स्तर पर क्रिप्टो करेंसी अपनाने में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो जमीनी स्तर पर क्रिप्टो करेंसी को अपनाने वाला जो शीर्षतम देश है वो है आपका भारत। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, very very most important question है अगला, हाल ही में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार सबसे खुशहाल देश कौन सा बना है? तो एज ऑलवेज सबसे खुशहाल देश बन चुका है फिनलैंड। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब जब बात वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 की हुई है तो इसके बारे में कुछ अन्य फैक्ट भी जानकर चलेंगे। जैसे पहले नंबर पर इसमें फिनलैंड को रखा गया, दूसरा नंबर इसमें डेनमार्क को दिया गया, तीसरे नंबर पर इसमें आइसलैंड को रखा गया, चौथा नंबर इसमें इजराइल को दिया गया, वह पांचवें नंबर पर इसमें नीदरलैंड को जगह दी गई है। अब वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 की रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो भारत को इस रैंकिंग में 136 देशों की रैंकिंग में से कुल मिलाकर 126वां स्थान दिया गया है, अर्थात 126वीं रैंक दी गई है। तो इस हिसाब से भारत का वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में 126वां स्थान हो जाता है। ये चीज आपसे पूछी जा सकती है, तो आपको एक एक फैक्ट ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तुर्की की मंजूरी के बाद नाटो का 31वां सदस्य देश कौन सा बन चुका है? तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इसकी पूरी फुल फॉर्म हो जाती है और नाटो का हाल ही में 31वां देश बना है फिनलैंड। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और फिनलैंड का तो आपको नाम सुनते ही आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 की रैंकिंग में सबसे खुशहाल देश भी फिनलैंड ही रहा है और नाटो का 31वां देश भी फिनलैंड ही बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस राज्य में बी आर अंबेडकर को समर्पित स्टैचू ऑफ नॉलेज का अनावरण किया गया है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को समर्पित ये जो स्टैचू ऑफ नॉलेज है इसका अनावरण हाल ही में महाराष्ट्र राज्य के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस स्टैचू का अनावरण 13 अप्रैल को महाराष्ट्र के लातूर शहर में किया गया और इसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 70 फीट ऊंची प्रतिमा को दर्शाया गया है। तो इतना फैक्ट आपको इससे ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक अर्थात राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला पहला राज्य बन चुका है राजस्थान। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2022 के अंदर जो व्यास सम्मान दिया गया था वो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को दिया गया था। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से जो भी क्वेश्चन जहां से भी वेरी इंपॉर्टेंट बनता है वो सभी क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर शामिल किए गए हैं। इस वीडियो को कंप्लीट कवर करने के बाद आपको दिल्ली पुलिस के लिए करंट अफेयर को लेकर बिल्कुल निश्चिंत हो जाना है। बस आपको इन्हीं करंट अफेयर को 2 से 3 बार रिवाइज अच्छे से करना है, आपको किसी और की अन्य वीडियो देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बात हुई है व्यास सम्मान 2022 की, तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को जो व्यास सम्मान 2022 के अंदर दिया गया, क्वेश्चन यहां से यह भी बन सकता है कि इन्हें यह व्यास सम्मान किस उपन्यास के लिए दिया गया था। तो इनके प्रसिद्ध व्यंग्य उपन्यास पागलखाना के लिए डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को व्यास सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया था। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब अगर बात करूं इस व्यास सम्मान को कौन सी संस्था के द्वारा प्रदान किया जाता है, तो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा इस व्यास सम्मान की शुरुआत 1991 के अंदर की गई थी। तभी से लेकर अब तक वार्षिक रूप से यह व्यास सम्मान हर वर्ष दिया जाता है। तो इतना फैक्ट आपको इससे ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 को जीत लिया है? तो 2023 के अंदर जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये रवि कन्नन जी ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गणित का नोबल कहा जाने वाला एबल पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो 2023 का जो एबल पुरस्कार है वो लुइस कैफरेली जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लुइस कैफरेली दक्षिण अमेरिका के पहले एबल पुरस्कार विजेता बने हैं जिन्हें यह पुरस्कार मिला है। यहां से आप इनके फोटो देखकर भी पहचान कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे आप एनडीबी के नाम से भी जानते हैं, इसका नया मुखिया कौन बना है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए मुखिया बने हैं Dilma Rousseff. Option number 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की राशि बढ़ा दी है? तो मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना जो है यह उत्तर प्रदेश की एक योजना है और हाल ही में उत्तर प्रदेश ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की राशि बढ़ाकर पंद्रह हजार रुपये से पच्चीस हजार रुपये कर दी है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब बात हुई है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी हो जाती है लखनऊ, मुख्यमंत्री हो जाते हैं योगी आदित्यनाथ और वर्तमान राज्यपाल हो जाती हैं आनंदीबेन पटेल। तो इतना फैक्ट आपको उत्तर प्रदेश से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 76वें बाफ्टा पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो 76वें बाफ्टा पुरस्कार 2023 के अंदर सर्वश्रेष्ठ जो बेस्ट फिल्म रही वो थी all quiet on the western front, अर्थात ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है? तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला बन चुकी हैं Ekta Kapoor. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर बात करूं मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता, तो इस खिताब को प्रिया सेन ने जीत लिया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज 25,000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अर्थात इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में अब तक 25,000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन चुके हैं Virat Kohli. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य द्वारा वित्त वर्ष 2023 में शिक्षा के लिए बजट में सर्वाधिक हिस्सा आवंटित किया गया है? तो इस बार के जो बजट है 2023 का, 2023 के बजट में शिक्षा के लिए सर्वाधिक बजट का हिस्सा असम राज्य सरकार के द्वारा आवंटित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नकल विरोधी कानून 2023 को किस राज्य के द्वारा लागू किया गया है? तो ये जो नकल विरोधी कानून है 2023 में इस कानून को उत्तराखंड राज्य के द्वारा लागू कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज किसे पहनाया गया है? तो मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज माधुरी पटेल जी को पहना दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इसी से संबंधित दो तीन क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है, वे भी यहीं पर क्लियर करेंगे। जैसे मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये प्रिया सेन ने जीत लिया है। फेमिना मिस इंडिया 2022 का खिताब किसने जीता? ये सिनी शेट्टी जी ने जीत लिया है। मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब किसने जीता? ये खुशी पटेल जी ने जीत लिया है। और मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता? ये सरगम कौशल जी को दिया जा चुका है। तो इतना फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार है ये डॉक्टर पैगी मोहन को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहां से आप इनकी फोटो देखकर भी पहचान कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय संगीतकार कौन बने हैं? तो very very most important question है। तीन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय संगीतकार हैं Ricky Kej. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार पहले स्थान पर कौन सा देश का पासपोर्ट रहा है? तो very very most important question हो जाता है ये भी। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार पहले स्थान पर रहने वाला देश हो जाता है सिंगापुर। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो 2023 के अंदर जो लोकमान्य तिलक पुरस्कार दिया गया है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? तो ये जो वैश्विक शांति सूचकांक है 2023 के अंदर इस सूचकांक के अंदर भारत की रैंक रही है 126वीं, अर्थात भारत को वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में 126वें स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और 126 से आपको ध्यान रखना है, 126वीं रैंक ही भारत की विश्व खुशहाली सूचकांक में भी रखी गई है। तो 126 से आपको दो सूचकांक याद आने चाहिए। 126 ही रैंक आपकी विश्व शांति सूचकांक में है और 126 ही रैंक आपकी विश्व खुशहाली सूचकांक में भी रखी गई है। तो इतना फैक्ट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी ऊर्जा नवीनीकरण सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो ऊर्जा नवीनीकरण सूचकांक 2023, इसके अंदर भारत को सड़सठवें स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Nile PM Narendra Modi को दे दिया है? तो ऑर्डर ऑफ the Nile जो है ये मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? तो वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 के अंदर भारत का 40वां स्थान रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डूरंड कप 2023 का टाइटल किस देश ने जीत लिया है? तो ये जो डूरंड कप 2023 है इसको हाल ही में Mohun Bagan super giants club ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इस सूचकांक के अंदर भारत को 127वें स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी बनी है? तो विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम बनी है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने इस मैच में भारत को 209 रन से हराकर पहली बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप अपने नाम कर ली है। तो इसी के साथ विजेता हो जाती है ऑस्ट्रेलिया और उपविजेता हो जाती है भारत की टीम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में आयोजित फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 के अंदर पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 की अगर बात करूं तो इसमें पुरुष एकल का खिताब मिला है नोवाक जोकोविच को। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नोवाक जोकोविच ने यह टेनिस टूर्नामेंट कैस्पर रूड को हराकर जीता है। तो विजेता हो जाते हैं नोवाक जोकोविच, व उपविजेता हो जाते हैं कैस्पर रूड। अब अगर बात करूं कुछ अन्य टेनिस टूर्नामेंट की, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023, इसके अंदर पुरुष एकल का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने। फ्रेंच ओपन 2023, इसके अंदर भी पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ही जीत चुके हैं। और विंबलडन ओपन 2023, इसके अंदर भी पुरुष एकल का खिताब कार्लोस अल्कराज ने जीत लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में आयोजित फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 में महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो अभी मैंने आपको बताया पुरुष एकल का खिताब किसने जीता, नोवाक जोकोविच ने। और महिला एकल का खिताब फ्रेंच ओपन के अंदर किसने जीता? तो ये जीता है ईगा स्वास्तिक जी ने। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको बताऊं उन सभी टेनिस टूर्नामेंट के अंदर महिला एकल का खिताब किसने जीता, तो ऑस्ट्रेलिया ओपन के अंदर महिला एकल का खिताब जीत चुकी हैं आर्यन सबलेंका, और फ्रेंच ओपन के अंदर महिला एकल का खिताब जीता है ईगा स्वास्तिक जी ने। विंबलडन ओपन के अंदर महिला एकल का खिताब जीता है मार्केट वांडरसोवा ने। तो ये सभी फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की यहाँ पर बात कर रहा है। 2023 में इस सूचकांक के अंदर भारत को 161वां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जबकि 2022 में इस सूचकांक में भारत का स्थान 150वां दर्ज किया गया था। 2023 में भारत 11 स्थान नीचे आ चुका है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा जारी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में पहले स्थान पर कौन रहा है? तो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में पहले स्थान पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो को रखा गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है और यह सूची फोर्ब्स के द्वारा जारी की गई है, तो इसको ऑथेंटिक मान सकते हैं। विश्व में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट अब क्रिस्टियानो रोनाल्डो हो चुके हैं, जो कि 136 मिलियन डॉलर के हैं। वहीं पर दूसरा स्थान लियोनेल मेसी को मिला है और तीसरे स्थान पर किलियन एम्बाप्पे रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहां पर प्रारंभ हुआ है? तो बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2023 के अंदर इंडोनेशिया में आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर बात करूं बयालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या रखी गई, तो थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ASEAN affairs epicentre of growth इसकी थीम रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ है? तो जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन 2023 के अंदर जापान के अंदर आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 से जॉर्जी गोस्पोदिनोव को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट में भारत को कौन से स्थान पर रखा गया है? तो वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट में भारत को चौथे स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जबकि पहला स्थान इसमें यूएसए को दिया गया, दूसरे स्थान पर इसमें चीन को रखा गया, तीसरा स्थान इसमें रूस को दिया गया है और चौथे स्थान पर इसमें भारत को रखा गया है। वहीं पर पांचवा स्थान इसमें सऊदी अरब को दिया जा चुका है। तो वैश्विक सैन्य खर्च के अनुसार क्रमवाइज देश भी मैंने आपको बता दिए हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने की पूरी पूरी उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन दक्षिण अफ्रीका के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अजय टू योगी आदित्यनाथ नामक उपन्यास को लिखा है? तो अजय टू योगी आदित्यनाथ उपन्यास को हाल ही में शांतनु गुप्ता जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पर दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा बनेगा? तो दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा जो है वो लद्दाख के अंदर बनाया जाएगा। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वनडे में सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो वनडे अर्थात ओडीआई क्रिकेट के अंदर सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे करने वाले खिलाड़ी बने हैं Virat Kohli. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंप दी है? तो भारत ने हाल ही में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता जो है वो ब्राजील को सौंप दी है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको जी ट्वेंटी के बारे में बताऊं तो जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस का जो शिखर सम्मेलन था वो इंडोनेशिया के अंदर आयोजित किया गया।
जो जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस अर्थात वर्तमान का जो जी ट्वेंटी था वो इंडिया के अंदर आयोजित किया गया और जो अगले वर्ष अर्थात जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस का जो आयोजन होगा वो ब्राज़ील के अंदर होगा। इसीलिए ही यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भारत ने इस वर्ष जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है, तो यह अध्यक्षता ब्राज़ील को सौंप दी गई है, अर्थात जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस का आयोजन ब्राज़ील के अंदर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉलीवुड का ऑस्कर कहा जाने वाला आई I F A 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो इसके अंदर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है दृश्यम टू नामक फिल्म को। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और यहीं पर बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया? तो ये मिला है ऋतिक रोशन को। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला? ये मिला है आलिया भट्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 के अंदर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? Very very most important question है, 100% आपके एग्जाम में पूछे जाने की उम्मीद है। अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 के अंदर दिए गए हैं, जिनमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड गंगूबाई काठियावाड़ी नामक फिल्म को दिया गया है। इसी के साथ अगर बात करूं बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला, तो फोटो देखकर ही आप पहचान कर सकते हो, बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है राजकुमार राव को और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में भारत की पहली पोर्ट टैक्सी परियोजना कहां पर प्रारंभ की गई है? तो भारत की जो पहली पोर्ट टैक्सी परियोजना है इसका आरंभ उत्तर प्रदेश के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? तो ये जो रणजी ट्रॉफी 2023 है इसकी विजेता टीम रही है सौराष्ट्र। सौराष्ट्र ने इसमें बंगाल को हराकर यह खिताब अपने नाम कर लिया है, तो उपविजेता हो जाती है बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो very very most important question हो जाता है। संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक के अंदर भारत को 132वें स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार है ये मधु कांकरिया जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क किस देश में बनाया जाएगा? तो विश्व का सबसे बड़ा जो सफारी पार्क है वह भारत के अंदर ही बनाया जाएगा, अर्थात भारत के हरियाणा राज्य में इस पार्क को बनाए जाने की घोषणा की गई है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो बाईसवें विधि आयोग के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है Rituraj Awasthi. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के अनुसार इंदौर शहर को शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, football tournament Santosh trophy 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जो है वो कर्नाटक की टीम ने जीत लिया है। कर्नाटक ने इसमें मेघालय को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है, तो उपविजेता हो जाता है मेघालय। अब अगर बात करूँ संतोष ट्रॉफी 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ, तो आयोजन इसका सऊदी अरब के अंदर किया गया था। और संस्करण कौन सा था, तो 2023 में इसका 76वां संस्करण खेला गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने कब तक चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य रखा है? तो भारत ने जैसा कि हाल ही में चंद्रयान 3 को चांद पर लैंड कराया है, इसी के साथ भारत ने अंतरिक्ष यात्रियों को चांद पर भेजने का लक्ष्य भी बना लिया है और वह लक्ष्य 2040 तक रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत कब तक वैश्विक यात्रा पर सबसे बड़ा खर्च करने वाला चौथा देश बन जाएगा? तो वैश्विक यात्रा पर सबसे बड़ा खर्च करने वाला चौथा देश भारत 2030 तक बन जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सुल्तान इब्राहिम जो है ये किस देश के नए राजा बने हैं? तो सुल्तान इब्राहिम ये मलेशिया के नए राजा बना दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से निपटने के लिए डिजी कवच नामक प्रोग्राम को लॉन्च किया है? तो इस डिजी कवच नामक प्रोग्राम को गूगल के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत और किस देश ने सामाजिक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर कर लिए हैं? तो भारत ने हाल ही में अर्जेंटीना के साथ मिलकर सामाजिक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर कर लिए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने निपाह वायरस के प्रकोप से निपटने के लिए मोनोक्लोन एंटीबॉडीज खुराक के लिए किस देश से संपर्क किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाता है ऑस्ट्रेलिया। अर्थात भारत ने निपाह वायरस के प्रकोप से निपटने के लिए एक एंटीबॉडीज खुराक के लिए ऑस्ट्रेलिया देश के साथ एक समझौता कर लिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष चुन लिया गया है? तो इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के अध्यक्ष बने हैं Rakesh Sharma. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ कुछ अन्य प्रसिद्ध कंपनियों के सीईओ व अध्यक्ष भी देख लेते हैं, जैसे इंटेल इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Gokul Subramaniam. SBI life insurance के नए सीईओ कौन बने हैं? Amit Jhingran. Tata advance system के नए चेयरमैन कौन बने हैं? इनका नाम है बनमाली अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार मिला है? तो 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार रुइक्सियांग झांग को मिल चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मोहम्मद मोइज्जू ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीत लिया है? तो ये जो मोहम्मद मोइज्जू हैं ये मालदीव के नए राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पर कितने परसेंट जीएसटी को लगा दिया गया है? तो ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पर हाल ही में 28% जीएसटी को लागू कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व बैंक ने 2023-24 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है? तो विश्व बैंक के द्वारा यह अनुमान 6.3% लगाया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे आप ब्रो के नाम से भी जानते हैं, इसके नए चीफ कौन बने हैं? तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के नए चीफ बने हैं Raghu Srinivasan. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 2023 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो 2023 के अंदर जो मेडिकल का नोबेल है वो हाल ही में कैटलिन कारिको को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने न्यायिक सेवाओं में ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की है? तो जुडिशियल सर्विसेज में भी अब ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण बिहार सरकार ने देने की घोषणा की है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन महिला भारत की सातवीं सबसे अमीर व्यक्ति बन गई है? तो भारत की सातवीं जो सबसे अमीर व्यक्ति बनी है उनका नाम है सावित्री जिंदल। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सरकार ने उज्ज्वला योजना के तहत सब्सिडी बढ़ाकर कितने रुपए प्रति सिलेंडर कर दी है? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, उज्ज्वला योजना के तहत जो सब्सिडी दी जाती थी अब उसे बढ़ाकर तीन सौ रुपये प्रति सिलेंडर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 35% आरक्षण देगी? तो महिलाओं को सरकारी नौकरियों के अंदर 35% आरक्षण देने का फैसला मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा लिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 2023 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो 2023 के अंदर जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार है वो जान फासे जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो 2023 के अंदर जो शांति का नोबेल मिला है वो नरगिस मोहम्मदी जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संपन्न एशियाई गेम्स में भारत ने कुल कितने पदक जीत लिए हैं? तो एशियाई गेम्स के अंदर भारत ने कुल मिलाकर 107 पदक जीत लिए हैं। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और हाल ही में एशियाई गेम्स का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये चीन के होंगजोउ नामक शहर में किया गया था। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 2023 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो 2023 के अंदर अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार क्लाउडिया गोल्डिन को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ओडीआई वर्ल्ड कप के अंदर सबसे तेज 1000 रन बनाने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो यह रिकॉर्ड डेविड वार्नर जी ने अपने नाम कर लिया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने हरित हाइड्रोजन के लिए समझौता कर लिया है? तो भारत ने सऊदी अरब के साथ मिलकर हरित हाइड्रोजन के लिए एक समझौता किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इजराइल ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई को क्या कोड नाम दिया है? तो इजराइल ने इस लड़ाई को ऑपरेशन आयरन स्वार्ड नामक कोड नाम दिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 किसने जीता है? तो इस अवार्ड से हाल ही में डेविड एलन चिपरफील्ड जी को सम्मानित किया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और ये यूके के रहने वाले हैं। यह पुरस्कार वास्तुकला के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? 2023 के अंदर कुल मिलाकर 106 लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वर्ष 2023 के लिए 106 पद्म पुरस्कारों को मंजूरी दी है। इन पुरस्कारों की सूची में 6 पद्म भूषण हैं, 9 पद्म विभूषण हैं और इक्यानवे पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं।
इन पद्म पुरस्कार को पाने वालों में 19 महिलाएं हैं तथा 7 लोगों को मरणोपरांत इस सम्मान के लिए चुन लिया गया है। तो इतना फैक्ट आपको इससे ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार किसने जीता है? तो चौथे राष्ट्रीय जो जल पुरस्कार 2022 के अंदर दिए गए हैं उनमें सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार मिला है ओडिशा के गंजम नामक जिले को। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और इन्हीं राष्ट्रीय जल पुरस्कारों के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसे मिला? तो ये मध्य प्रदेश को दिया जा चुका है। सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय का पुरस्कार किसे मिला? तो ये चंडीगढ़ को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार किसे मिला? तो ये भद्रादी कोठागुडेम पंचायत को दिया जा चुका है। मीडिया श्रेणी में दूसरा सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार किसे मिला? तो ये गुवाहाटी की आकाशवाणी मीडिया को दिया गया है। और अगर बात करूँ ये जो राष्ट्रीय जल पुरस्कार हैं ये किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, तो जल संरक्षण में किए गए सराहनीय कार्यों के लिए इन पुरस्कारों को प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल कौन सा बना है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, अर्थात होयसला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है? तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 जो है वो दक्षिण अफ्रीका के अंदर आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब ब्रिक्स से बनने वाले जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सभी को इसी क्वेश्चन के साथ डिस्कस करके चलेंगे। जैसे 2023 के अंदर ब्रिक्स का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो ये 15वां संस्करण था। आयोजन कहां पर हुआ? दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग नामक शहर में। इस सम्मेलन में भारत की ओर से किसने भाग लिया? तो पीएम नरेंद्र मोदी ने। ब्रिक्स के सदस्य देश कौन से हो जाते हैं? तो ब्रिक्स के कुल 5 सदस्य देश हैं, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। जैसे कि आपको इसके नाम से ही स्पष्ट हो जाएगा, ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित हुआ? तो ये चीन के अंदर आयोजित किया गया था। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 के अंदर कहां पर आयोजित हुआ? तो ये दक्षिण अफ्रीका के अंदर आयोजित हुआ है। और जो सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 के अंदर आयोजित होगा ये रूस के अंदर आयोजित होने वाला है, क्योंकि ब्राजील ने इस सम्मेलन को कराने से इनकार कर दिया है। अब अगर बात करूं एक नए फैक्ट की, तो 1 जनवरी 2024 से ब्रिक्स में 6 नए सदस्य देश शामिल होने वाले हैं। वे कौन से 6 नए सदस्य देश हैं? तो पहले नंबर पर है अर्जेंटीना, दूसरा है सऊदी अरब, तीसरा है संयुक्त अरब अमीरात, चौथा है मिस्र, पांचवा है इथोपिया और छठा हो जाता है ईरान। तो ये सभी फैक्ट आपको ब्रिक्स से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 2023 में चुनाव आयोग के नेशनल आइकॉन कौन बनाए गए हैं? तो 2023 के अंदर चुनाव आयोग के जो नेशनल आइकॉन बने हैं उनका नाम है Sachin Tendulkar. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा पर चंद्रयान 3 की लैंडिंग के स्थल को किस नाम से जाना जाएगा? तो चंद्रमा के ऊपर चंद्रयान 3 की जहां पर लैंडिंग हुई है उस स्थान को अब शिव शक्ति बिंदु के नाम से जाना जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2021 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो गांधी शांति पुरस्कार से उत्तर प्रदेश की गीता प्रेस गोरखपुर को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर हो जाता है रवि सिन्हा।
ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक, जिसे आप आरबीआई के नाम से भी जानते हैं, इसके नए डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रिजर्व बैंक के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं Swaminathan Janakiraman. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, global gender gap index 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 की अगर बात करूं तो इसमें भारत को 127वां स्थान दिया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जबकि पहला स्थान इसमें आइसलैंड को दिया गया है। बात करूं इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है, तो विश्व आर्थिक मंच अर्थात वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यह रिपोर्ट जारी की जाती है। मुख्यालय कहां पर है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का मुख्यालय हो जाता है स्विट्जरलैंड के अंदर। ये फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? तो इसके अंदर इंदौर शहर को शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 को जारी किया है। इस सर्वेक्षण के अनुसार 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में जो शीर्ष 3 शहर रहे हैं वे इस प्रकार हैं। पहला है इंदौर, दूसरा है आगरा और तीसरा हो जाता है थाने, जो कि महाराष्ट्र का एक शहर है। Next question, Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार 2023 से वहीदा रहमान जी को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 कहाँ पर शुरू हुए हैं? तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, एशियाई खेल 2023 का आयोजन चीन के होंगझोउ नामक शहर में किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का 21वां स्थायी सदस्य कौन सा संघ बना है? तो भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का 21वां स्थायी सदस्य बना है अफ्रीकी संघ। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में महिला आरक्षण बिल किस नाम से पेश किया गया था? तो लोकसभा के अंदर जो महिला आरक्षण बिल पेश हुआ वह नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से पेश किया गया। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसमें महिलाओं को लोकसभा और विधानसभा में 33% आरक्षण देने का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान दार्शनिक आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची प्रतिमा, जिसे आप समानता की प्रतिमा के नाम से भी जानते हैं, इसका अनावरण कहां पर किया गया है? तो इसका अनावरण मध्य प्रदेश के ओंकारेश्वर के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शंघाई सहयोग संगठन, जिसे आप एससीओ के नाम से भी जानते हैं, शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी भारत के द्वारा ही की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जिसे आप एससीओ के नाम से भी जानते हैं। शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी भारत के द्वारा ही की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और 2023 के अंदर इसके 23वें संस्करण का ही आयोजन किया गया है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो ने चंद्रमा पर अपना तीसरा चंद्र मिशन चंद्रयान 3 किस रॉकेट से लॉन्च किया है? तो इसे हाल ही में एल वी एम मार्क 3 के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले वैदिक थीम पार्क वेदवन पार्क का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो इस पार्क का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के नोएडा के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट जूक 2 किस देश ने लॉन्च किया है? तो इसको हाल ही में चीन के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, Henley passport index 2023 के क्वार्टर 2 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो क्वार्टर 2 की यहाँ पर बात हुई है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के क्वार्टर 2 में भी सिंगापुर देश को ही शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जबकि इस हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत का 80वां स्थान रखा गया है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्रालय ने किस कंपनी को भारत की 14वीं नवरत्न कंपनी के रूप में मंजूरी दे दी है? तो भारत की जो 14वीं नवरत्न कंपनी है वो बनी है ONGC Videsh limited. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब स्पेन ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर बात करूं फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ, तो आयोजन इसका ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के अंदर किया गया था, जबकि संस्करण था नोवा। तो 2023 में इसका नोवा संस्करण खेला गया है। ये जो आपका आदित्य एल वन मिशन है, ये सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लैग्रेंजियन पॉइंट एल वन के पास किस ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है हेलो ऑर्बिट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर कहां पर खुला है? तो भारत का जो पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर है यह बेंगलुरु के अंदर खोला जा चुका है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसमें फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीत चुकी है Nandini Gupta. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो जल बजट को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है केरल। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, Hurun global unicorn index 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसके अंदर भारत को तीसरा स्थान दिया गया है, जबकि पहले स्थान पर इसमें अमेरिका को रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत डायनामिक्स लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो भारत डायनामिक्स लिमिटेड, जिसे आप बीडीएल के नाम से भी जानते हैं, इसके नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बन चुके हैं A Madhav Rao. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 के अंदर भारत को 38वां स्थान दिया गया है, जबकि पहले स्थान पर इसमें सिंगापुर देश को रखा गया है। बात करूं इस सूचकांक को जारी कौन करता है, तो विश्व बैंक के द्वारा इस सूचकांक को जारी किया जाता है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूडान में हो रही अशांतियों से अपने नागरिकों को बचाने के लिए भारत ने किस ऑपरेशन की शुरुआत की है? तो इसके लिए भारत ने ऑपरेशन कावेरी की शुरुआत की है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत को 161वां स्थान दिया गया है, जबकि पहला स्थान प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में नॉर्वे को दिया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली समुद्र के नीचे सड़क सुरंग किस शहर में बनाई जाएगी? तो इसका सही आंसर हो जाता है मुंबई के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला महानिदेशक बनी है Amy Pope. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो 2024 के अंदर जो क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी होगी वो भारत के अंदर ही की जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्वजनिक सेवाओं को पूरी तरह से ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म पर लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो भारत का पहला राज्य बन चुका है केरल। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बनेगा? तो ऐसा करने वाला पहला देश बनने वाला है आयरलैंड। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के हैरिस पार्क का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो हाल ही में पीएम मोदी के दौरे के दौरान ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो हैरिस पार्क पड़ता है उसका नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2023 में टाटा आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीत लिया है? तो 2023 के अंदर टाटा आईपीएल का खिताब चेन्नई सुपर किंग्स ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और 2023 के अंदर टाटा आईपीएल का 16वां संस्करण खेला गया है, तो आपको संस्करण भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 के अंदर दामोदर मोजो को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व रेड क्रॉस दिवस को 8 मई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लेकिन 2023 के अंदर इसकी थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। थीम रही है everything we do comes from the heart. Next question पर चलते हैं। 2023 में फिक्शन के लिए पुलित्जर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो फिक्शन की श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार हर्नान डियाज व बारबरा किंग सोल्वर, इन दोनों को ही दिया जा चुका है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, Laureus sportsman of the year पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार लियोनेल मेसी ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्यान्न भंडारण अक्षमता का विस्तार करने के लिए दुनिया की सबसे बड़ी ग्राउंड ब्रेकिंग योजना किस देश ने शुरू की है? तो इसका सही आंसर हो जाता है भारत। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो दुनिया का जो पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर है ये तेलंगाना राज्य के अंदर ही बनाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने हैं? तो भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, जिसे आप unique identification authority of India के नाम से भी जानते हैं, इसके नए सीईओ बन चुके हैं Amit Agarwal. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है और ये वही संस्था है जो आधार कार्ड को जारी करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> next question पे चलते हैं। कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स 2023 के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत में सबसे महंगे शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? तो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत के सबसे महंगे शहरों की सूची में प्रवासियों के लिए सबसे महंगा शहर रहा है मुंबई शहर। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो वो हो जाता है न्यूयॉर्क। इतना फैक्ट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष ओलंपिक विश्व ग्रीष्मकालीन खेल 2023 कहां पर आयोजित हुए हैं? तो इनका आयोजन बर्लिन के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कौन सा संस्करण था? तो सोलहवां संस्करण विश्व ग्रीष्मकालीन खेल 2023 का आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप 2023 का खिताब किस देश ने जीत लिया है? तो इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप 2023 का खिताब भारत ने ही जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर कौन बनी है? तो ऑस्ट्रेलिया का जो केंद्रीय बैंक है उसकी पहली महिला गवर्नर बन चुकी हैं Michele Bullock. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण एशिया का पहला प्रजाति अस्तित्व केंद्र कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो दक्षिण एशिया का जो पहला प्रजाति अस्तित्व केंद्र है वह भारत के अंदर ही स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसके अंदर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है अल्लू अर्जुन को। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और अगर बात करूं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला, तो ये आलिया भट्ट को मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग की कमान संभालने वाली पहली महिला आईएफएस अफसर कौन बनी है? तो इनका नाम हो जाता है Geetika Srivastava. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बनाए गए हैं? तो भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं Praveen Kumar Srivastava. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले गांव के नाम से किस गांव को जाना जाएगा? तो भारत के पहले गांव के नाम से माना गांव को जाना जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यह उत्तराखंड का एक गांव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट में भारत को किस स्थान पर रखा गया है? तो ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो चुका है। वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट में भारत को चौथे स्थान पर रखा गया है, जबकि पहला स्थान इसमें अमेरिका को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो बत्तीसवें सरस्वती सम्मान 2022 से शिवशंकरी जी को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 शिवशंकरी को इनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए दिया गया है, जबकि इनसे पहले जो इकतीसवां सरस्वती सम्मान 2021 में दिया गया था वो प्रोफेसर रामदरस मिश्र को इनकी कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए दिया गया है। तो इतना फैक्ट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने 15 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को साक्षर बनाने के लिए किस 5 वर्षीय योजना को शुरू किया है? तो इस 5 वर्षीय योजना का नाम है new India literacy. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने बड़े निवेश को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस लॉन्च किया है? तो गोल्डन लाइसेंस की शुरुआत बहरीन के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गणतंत्र दिवस परेड 2024 के लिए मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया है? तो मुख्य अतिथि के रूप में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा जो बाइडेन को आमंत्रित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में भगवान शिव की थीम वाले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है? तो इस क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला वाराणसी के अंदर रखी गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, G seventy seven plus चीन शिखर सम्मेलन 2023 कहां पर आयोजित हुआ है? तो इस सम्मेलन का आयोजन हवाना के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस डीवा यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो मिस डीवा यूनिवर्स 2023 का खिताब मिला है श्वेता शारदा जी को। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने हरित हाइड्रोजन से चलने वाली भारत की पहली बस का अनावरण कहां पर किया है? तो इसका अनावरण नई दिल्ली के अंदर किया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और हरित हाइड्रोजन का नाम सुनते ही आपको एक क्वेश्चन याद आना चाहिए कि भारत ने हाल ही में हरित हाइड्रोजन को लेकर किस देश के साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट में मुझे बताओगे, मैंने इसका आंसर आपको पहले ही बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने एशियाई खेल 2023 में कौन सा पदक जीता है? तो एशियाई खेल 2023 के अंदर भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने स्वर्ण पदक जीत लिया है, अर्थात गोल्ड मेडल को जीत लिया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य के सारंगपुर मंदिर में भगवान हनुमान जी की चौवन फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो इसका सही आंसर हो जाता है गुजरात। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला सुरक्षा के लिए भरोसा नामक मोबाइल ऐप किसने शुरू किया है? तो इस ऐप की शुरुआत राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय अभ्यास ओरियन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो इसकी मेजबानी जो है वो फ्रांस के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस अभ्यास में शामिल होने वाले जो देश हैं वे हैं भारत, अमेरिका, फ्रांस, नाटो देश और अन्य सहयोगी देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो आईपीएल के अंदर सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन चुके हैं David Warner. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जानवरों को महामारी रोगों से बचाने के लिए पशु महामारी तैयारी पहल को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है पुरुषोत्तम रूपाला, अर्थात पुरुषोत्तम रूपाला जी के द्वारा इस पहल की शुरुआत की गई है। इसकी पूरी फुल फॉर्म हो जाती है एनिमल पेंडेमिक प्रिपेयर्डनेस इनिशिएटिव, जिसे आप एपी के नाम से भी जानते हैं। Next question, business leader of the decade award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है Kumar Mangalam Birla. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इस सम्मेलन की मेजबानी भी भारत के द्वारा ही की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इस सम्मेलन की मेजबानी भी भारत के द्वारा ही की जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो हाल ही में जो स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 आयोजित किया गया था वो गोवा की राजधानी पणजी के अंदर आयोजित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं, लेकिन 2023 में इसकी थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। थीम रही थी sustainable panchayat building healthy water sufficient clean and green villages. तो इसको भी आपको ध्यान रखकर चलना है, एक कॉपी पे अपने सारे के सारे क्वेश्चन नोट करके चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, जिसे आप एनएचएआई के नाम से भी जानते हैं, कब तक भारत में 10,000 kilometre optic fibre cable infrastructure के साथ एक एकीकृत नेटवर्क विकसित करने का लक्ष्य रखा है? तो यह लक्ष्य एनएचएआई के द्वारा 2025 तक रखा गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, tennis tournament Barcelona Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया है? तो इसके अंदर पुरुष एकल का खिताब जीता है कार्लोस अल्कराज जी ने। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सऊदी अरब को पछाड़कर यूरोप का सबसे बड़ा रिफाइंड तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा बना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है भारत। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन्फोसिस को पछाड़कर भारत की छठी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आईटीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन्फोसिस को पछाड़कर भारत की छठी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? तो इन्फोसिस को पछाड़कर भारत की सबसे छठी मूल्यवान कंपनी बन चुकी है आईटीसी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत विवाह के अपरिवर्तनीय टूटने के आधार पर पति पत्नी को तलाक देने का अधिकार दिया है? तो यह अधिकार अनुच्छेद 142 के तहत दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सबसे बड़ी एलईडी स्क्रीन किस बिल्डिंग में लगाई गई है? तो देश की जो सबसे बड़ी एलईडी स्क्रीन है वो यशोभूमि नामक बिल्डिंग में लगाई गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी ट्वेंटी वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजन दिल्ली की किस बिल्डिंग में हुआ है?
तो जी ट्वेंटी वार्षिक शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है वो भारत मंडपम नामक बिल्डिंग में किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यह नई दिल्ली के प्रगति मैदान में स्थित है। इसमें सात हजार से लोगों को बैठाने की क्षमता है। उद्घाटन इसका 26 जुलाई 2023 को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, जबकि वास्तुकार थे इसके संजय सिंह। निर्माणकर्ता की अगर बात करूं तो शापूरजी पोलोन जी ग्रुप इसका निर्माणकर्ता ग्रुप हो जाता है। और क्षेत्रफल की अगर बात करूं तिरपन हजार तीन सौ निन्यानवे वर्ग मीटर, जिसे आप एक सौ तेईस एकड़ भी बोल सकते हो, इसका क्षेत्रफल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहां पर स्थापित की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है नई दिल्ली के अंदर। नई दिल्ली के अंदर भारत मंडपम के बाहर विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा स्थापित की गई है, जिसकी कुल ऊंचाई 27 फीट, चौड़ाई 21 फीट व वजन लगभग 18 टन निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने भारत के पहले वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है चंडीगढ़ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 2023 में पैन अमेरिकी शताब्दी साहस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सलमान रुश्दी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष 5 जून को मनाया जाता है, लेकिन 2023 में इसकी थीम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। थीम रखी गई थी solution to plastic pollution. Next question पर चलते हैं। जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए गोधन न्याय योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो गोधन न्याय योजना की शुरुआत झारखंड राज्य के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली ड्रोन पुलिस यूनिट की शुरुआत किस शहर में की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाता है चेन्नई के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर, हाल ही में गूगल ने भारत में नीति प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो गूगल के द्वारा भारत के अंदर नीति प्रमुख के रूप में श्रीनिवास रेड्डी जी को नियुक्त कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो पहले नंबर पर रहने वाला देश हो जाता है चीन। चीन ने कुल मिलाकर तीन सौ तिरासी पदक जीते हैं, जबकि दूसरे नंबर पर आता है जापान। तीसरा नंबर इसमें कोरिया को दिया गया, चौथा नंबर इसमें भारत को दिया गया व पांचवा नंबर इसमें उज्बेकिस्तान को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वें एशियाई खेल का आधिकारिक शुभंकर क्या रखा गया था? तो इसका जो आधिकारिक शुभंकर था वो था चेन चेन, कोंग कोंग व लियान लियान। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 किसने जीत लिया है? तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से क्लाउडिया गोल्डिन को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हाल ही में फिलिप चैट्रियर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो फिलिप चैट्रियर पुरस्कार 2023 से जस्टिन हेनिन को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च सम्मान माइकल फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इससे हाल ही में शंकरी चंद्रन जी को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? तो विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया रही है। ऑस्ट्रेलिया ने इसमें भारत को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है, तो उपविजेता हो जाती है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने किसकी अध्यक्षता में मणिपुर में शांति समिति का गठन किया है? तो मणिपुर के अंदर जो शांति समिति का गठन हुआ है वह अनुसुईया उइके की अध्यक्षता में किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा अंडर 20 विश्व कप 2023 की उपविजेता टीम कौन सी रही है? ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना, इसमें उपविजेता टीम पूछी है ना कि विजेता टीम। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसमें उरुग्वे विजेता टीम है और उरुग्वे ने इसमें इटली को हराया था, तो इटली इसमें उपविजेता हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका के नेतृत्व वाले आर्टेमिस मिशन समझौते का 27वां सदस्य कौन सा बना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है भारत। भारत इस आर्टेमिस समझौते का 27वां सदस्य बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रेलवे बोर्ड की पहली महिला चेयरपर्सन और सीईओ कौन बनी है? तो इनका नाम हो जाता है जय वर्मा सिन्हा। जय वर्मा सिन्हा जो है रेलवे बोर्ड की पहली महिला चेयरपर्सन और सीईओ बन चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक आतंकवादी सूचकांक 2023 के अनुसार भारत आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में किस स्थान पर रहा है? तो इस सूचकांक में भारत को 13वें स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जबकि पहला स्थान इसमें अफगानिस्तान को दिया गया है और इस रिपोर्ट को जारी करने वाली संस्था है institute for economic and peace. Next question पर चलते हैं। लुसाने डायमंड लीग 2023 किस भारतीय खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो इसको हाल ही में नीरज चोपड़ा जी के द्वारा जीत लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बने हैं? तो इनका नाम हो जाता है रोहित शर्मा। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अहमदनगर का नाम बदलकर क्या रखने का ऐलान किया है? तो अहमदनगर का नाम बदलकर अहिल्यानगर रखने का ऐलान कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बनाए गए हैं? तो वर्तमान में भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं Amanpreet Singh. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत के अंदर हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है, जबकि विश्व के अंदर हरित क्रांति का जनक नॉर्मन बारलाग को माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के आंकड़ों के आधार पर 2022 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा था? तो इसका करेक्ट आंसर है दिल्ली। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने ब्रिटेन के साथ किस योजना को शुरू किया है? तो भारत ने हाल ही में यंग प्रोफेशनल स्कीम को लेकर ब्रिटेन के साथ एक समझौता किया है तथा ब्रिटेन के साथ मिलकर ही इस तथा ब्रिटेन के साथ मिलकर ही इस योजना की शुरुआत की है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसी के साथ आपने जनवरी से लेकर नवंबर तक जितने भी महत्वपूर्ण और चर्चित घटनाएं हुई हैं उन सभी को एकदम डिटेल वाइज कवर कर लिया है। अब यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करें तथा अपने अन्य दोस्तों तक भी आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और इसी तरह की मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs की वीडियो पाने के लिए आप Rankers gk यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम है तो आप इस वीडियो को जरूर जरूर कंठस्थ करके जाएं। आपको इस वीडियो में से हूबहू कुछ क्वेश्चन जरूर देखने के लिए मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।
है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव कौन बनी है? तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन, जिसे आप वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी जानते हैं, इसकी पहली महिला महासचिव बनी है सेलेस्टो साउलो। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो स्थापना की गई थी 23 मार्च 1950 को। मुख्यालय कहां पर हो जाता है? तो मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में। साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन के कितने सदस्य देश हैं। तो एक सौ तिरानवे सदस्य देश हो जाते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन के। तो इतना फैक्ट आपको विश्व मौसम विज्ञान संगठन से ध्यान रखकर चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की जो पदक तालिका है 2023 के अंदर इस पदक तालिका में पंजाब यूनिवर्सिटी को शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पंजाब यूनिवर्सिटी का इसमें क्या योगदान रहा, ये चीज भी एक बार डिस्कस करके चलेंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 की पदक तालिका में 26 स्वर्ण, 17 रजत और 26 कांस्य पदक जीतकर कुल मिलाकर 69 पदक के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो अगर आपसे क्वेश्चन बनता है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान किस यूनिवर्सिटी ने हासिल किया है, तो शीर्ष स्थान जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी का रहा है। कुल मिलाकर इसने 69 पदक जीते हैं, जिनमें से 26 तो गोल्ड हो जाते हैं, 17 सिल्वर हो जाते हैं और 26 जो है वे ब्रॉन्ज मेडल हो जाते हैं। इसी के साथ शुभंकर क्या रखा गया, तो शुभंकर था जीतू और संस्करण था इस बार तीसरा। तो ये पूरा फैक्ट आपको खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 से ध्यान रखकर चलना है, कोई सा भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के अहमदनगर शहर का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? तो अहमदनगर शहर का नया नाम बदलकर अब अहिल्या नगर कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। महाराष्ट्र से आपको ध्यान रखना है, महाराष्ट्र के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है एकनाथ शिंदे। इसी के साथ राज्यपाल का भी नाम आपको ध्यान रखना है, राज्यपाल हो जाते हैं वर्तमान में रमेश बैस। ये दोनों ही क्वेश्चन अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि हाल ही में महाराष्ट्र की राजनीति में एक बड़ा बदलाव देखने के लिए मिला है। इस बदलाव के चलते उम्मीद की जा रही है कि आपके एग्जाम में महाराष्ट्र से भी क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र जिसे सियाचिन के नाम से जाना जाता है, सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला सैन्य अधिकारी कौन बनी है? तो सियाचिन जो है वो दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है। इसके अंदर तैनात होने वाली पहली महिला सैन्य अधिकारी बनी है शिवा चौहान। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराग्वे के नए राष्ट्रपति कौन बनाए गए हैं? तो पराग्वे नामक देश के नए राष्ट्रपति बने हैं Santiago Pena. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर पराग्वे की स्थिति के बारे में आपको बताऊं तो पराग्वे दक्षिण मध्य अमेरिका में स्थित एक स्थलरुद्ध देश हो जाता है। स्थलरुद्ध देश जिसे आप इंग्लिश में लैंडलॉक्ड कंट्री के नाम से भी जानते हैं। बात करूं पराग्वे की राजधानी की, तो पराग्वे की राजधानी हो जाती है असुनसियोन। मुद्रा चलती है यहाँ पर गुआरानी। तो मुद्रा और राजधानी से भी कई बार क्वेश्चन बने हैं, तो ये चीज भी आपको साथ के साथ ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, 2023 में लिपजिंग बुक पुरस्कार किसने जीत लिया है? तो 2023 के अंदर लिपजिंग बुक पुरस्कार जो है वो मारिया स्टेपानोवा ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लिपजिग बुक पुरस्कार एक प्रतिष्ठित साहित्यिक पुरस्कार है जिसे उन्नीस सौ चौरानवे से प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। तो इतना फैक्ट भी आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सऊदी अरब को पीछे छोड़कर यूरोप का सबसे बड़ा रिफाइंड तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा बना है? तो हाल ही में भारत ने सऊदी अरब को पीछे छोड़ दिया है इस मामले में, अर्थात यूरोप का जो सबसे बड़ा रिफाइंड तेल आपूर्तिकर्ता है वो अब भारत बन चुका है। तो ये भारत के लिए अपने आप में यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसी के साथ आपको ध्यान रखना है, यूक्रेन पर रूस हमले के बाद यूरोपियन यूनियन ने दिसंबर 2023 में रूसी कच्चे तेल पर प्रतिबंध लगा दिया था। यूरोप रूस से अपने इस्तेमाल का 30% तेल खरीदता था। तो ये फैक्ट आपको रूस के बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 के खिताब की अगर बात करूं तो यह खिताब सर्जियो पेरेज ने अपने नाम कर लिया है, जो कि रेडबुल के ड्राइवर हैं और मैक्सिको से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रहवां विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीतकर कौन चीन के पहले विश्व शतरंज चैंपियनशिप बन गए हैं? तो चीन के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बने हैं Ding Liren. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है और चीन के लिए यह अपने आप में काफी बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 के अंदर भारत किस स्थान पर रहा है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जो है यह अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सूचकांक हो जाता है। 2023 में अगर भारत की स्थिति की बात करूं तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत को जो है वो 161वें स्थान पर रखा गया है। अगर बात करूं पहले स्थान पर कौन रखा गया तो पहले स्थान पर रहा नॉर्वे, आखिरी स्थान मिला उत्तर कोरिया को और इस रिपोर्ट अर्थात इस सूचकांक को जारी करने वाली संस्था है विदाउट बॉर्डर्स, जो कि फ्रांस के पेरिस में स्थित है। तो इतना फैक्ट आपको विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक से ध्यान रखना है। इसी के साथ फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे होंगे एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए एक भी क्वेश्चन को मिस मत करना। एक एक क्वेश्चन को साथ के साथ नोट करके चलो ताकि आपको आने वाले किसी भी एग्जाम में यदि इनमें से कोई भी क्वेश्चन मिलता है तो वो आपसे छूटना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत ने किस वर्ष तक 1000 शहरों को 3 स्टार कचरा मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा है? यह लक्ष्य भारत ने 2024 तक निर्धारित करके रखा है, अर्थात भारत 2024 तक अपने 1000 शहरों को 3 स्टार कचरा मुक्त बनाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गांधी रियासत और सांप्रदायिकता नामक पुस्तक के लेखक कौन हो जाते हैं? तो इस पुस्तक को लिखा है हाल ही में पीयूष बाबेल जी ने। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस भारतीय शहर ने लगातार दूसरी बार tree city of the world 2022 का खिताब जीता है? तो tree city of the world 2022 का खिताब जो है मुंबई शहर ने दूसरी बार जीत लिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस देश ने सरकारी कामकाज में अंग्रेजी या अन्य विदेशी शब्दों का उपयोग करने पे एक लाख पौंड तक का जुर्माना लगाने का एक नया कानून पेश कर दिया है। तो यह क्वेश्चन अपने आप में एक हास्यप्रद क्वेश्चन भी है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। हाल ही में इटली देश ने अपने सभी सरकारी कामकाज में इंग्लिश या अन्य किसी विदेशी भाषा का उपयोग करने पर एक लाख पौंड तक का जुर्माना लगाने का एक नया कानून पेश कर दिया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको इटली के बारे में बताऊं तो इटली यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश हो जाता है जिसकी राजधानी है रोम। मुद्रा यहाँ पर चलती है यूरो और वर्तमान प्रधानमंत्री हैं जियोर्जिया मेलोनी। राष्ट्रपति की अगर बात करूं तो इ-, तो इटली के राष्ट्रपति हो जाते हैं सर्जियो मैटरेला। ये सभी फैक्ट आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एक फैक्ट को अपनी कॉपी में साथ के साथ नोट करके चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल इंक ने भारत में अपना पहला स्टोर एप्पल बीकेसी किस शहर में खोला है? तो इस क्वेश्चन से तो आप भलीभांति रूप से परिचित होंगे। एप्पल ने हाल ही में भारत के अंदर अपना पहला स्टोर जो है वो मुंबई के अंदर खोल दिया है। तो ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ बात करूं एप्पल की स्थापना कब हुई थी, तो स्थापना हुई एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को। संस्थापक हो जाते हैं स्टीव जॉब्स। मुख्यालय इसका यूएस के कैलिफोर्निया नामक शहर में स्थित है। सीईओ की अगर बात करूं तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो जाते हैं टिम कुक। ये सभी फैक्ट आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी ध्यान रखकर चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस कहां पर आयोजित हुआ है? तो विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस का आयोजन भारत के नई दिल्ली नामक शहर में किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागालैंड विधानसभा चुनाव से पहली महिला विधायक कौन बनी है? तो नागालैंड विधानसभा चुनाव में पहली महिला विधायक बन चुकी हैं हेकानी जखालू और सेलहोनू क्रूस। तो उपयुक्त दोनों आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नागालैंड विधानसभा में चुनी जाने वाली पहली दो महिला विधायक हैं हेकानी जखालू और सेलहेनु क्रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Business Standard Bankers of the Year दो हज़ार बाईस का पुरस्कार किसने जीत लिया है? तो Business Standards Bankers of the Year दो हज़ार बाईस का पुरस्कार जो है वो शशिधर जगदीशन ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नए कोच कौन बने हैं? तो पुरुष हॉकी टीम की यहां पर बात हो रही है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नए कोच बने हैं Craig Fulton. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशहूर फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब किस टीम ने जीता है? तो संतोष ट्रॉफी दो हज़ार तेईस के अंदर कर्नाटक की टीम ने जीत ली है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ बात करूं कि संतोष ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का आयोजन कहां हुआ, तो आयोजन हुआ था सऊदी अरब के अंदर। संस्करण कौन सा था? तो दो हज़ार तेईस में इसका छिहत्तरवां संस्करण खेला गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गोवा के इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम किसके नाम पर किया गया है? तो हाल ही में जो गोवा का इंटरनेशनल एयरपोर्ट था उसका नाम बदलकर अब doctor Manohar Parrikar international airport कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
इसी के साथ कुछ अन्य इंपॉर्टेंट और स्टेटिक क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखने हैं, जैसे जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर क्या किया गया है, तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर अब वर्तमान में राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है। इसी के साथ काकोरी ट्रेन डकैती का नाम बदलकर क्या किया गया, तो काकोरी ट्रेन डकैती का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। और काकोरी कांड जो है ये आपका 1925 के अंदर हुआ था। यहीं पर आपको ध्यान रखना है चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है, तो चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट कर दिया गया है। इसी के साथ 5140 नामक पहाड़ी का नाम बदलकर गन हिल्स कर दिया गया है और औरंगाबाद शहर का नाम बदलकर संभाजी नगर कर दिया गया है। तो बदले हुए नामों से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकते थे वे सभी आपके लिए यहाँ पर इकट्ठा करके लिखे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ब्लैक राइनो के संरक्षण के लिए वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड किसने जारी किया है? तो ब्लैक राइनो का संरक्षण करने के लिए वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड को विश्व बैंक के द्वारा जारी किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको बताऊं कि वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन हो जाते हैं, तो विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं अजय बग्गा। स्थापना हुई 1944 में। 1944 अर्थात ब्रेटन वुड्स समझौते के तहत विश्व बैंक और आईएमएफ दोनों की ही स्थापना की गई थी। मुख्यालय की अगर बात करूं तो विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है वाशिंगटन डीसी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर हुआ है? तो प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2023 का आयोजन जो है वो मध्य प्रदेश के इंदौर नामक शहर में किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े नदी क्रूज एमवी गंगा विलास के यात्रा कार्यक्रम के तहत वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक कितनी दूरी तय की गई है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा नदी क्रूज है जिसका नाम है एमवी गंगा विलास, इसकी यात्रा के तहत वाराणसी से लेकर डिब्रूगढ़ तक लगभग 3200 किलोमीटर की यात्रा तय की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 71वें मिस यूनिवर्स 2022 की विजेता आर बोनी गैब्रियल का संबंध किस देश से है? तो ये तो सभी को पता है कि 71वीं मिस यूनिवर्स 2022 में कौन बनी है, आर बोनी गैब्रियल। लेकिन इनका संबंध किस देश से है? तो ये यूएसए की रहने वाली है। ये क्वेश्चन आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाएगा, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, इनका संबंध किस देश से हो जाता है, यूएसए से। इसी के साथ बात करूं 70वीं मिस यूनिवर्स कौन बनी थी, तो 70वीं मिस यूनिवर्स बनी थी हरनाज सिंह संधू, जो कि चंडीगढ़ की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, केंद्र सरकार द्वारा पहला ऑनलाइन गेमिंग उत्कृष्टता केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? तो केंद्र सरकार के द्वारा जो पहला ऑनलाइन गेमिंग उत्कृष्टता केंद्र है वह शिलोंग के अंदर स्थापित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और शिलोंग जैसा कि आप सभी जानते हैं मेघालय की राजधानी भी हो जाती है, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइट टू साइट विजन के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन चुका है राजस्थान। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ वकील संरक्षण अधिनियम भी राजस्थान के द्वारा ही लागू किया गया है और स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक को भी राजस्थान के द्वारा ही लागू किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अजंता एलोरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को गोल्डन कैलाश अवार्ड प्रदान किया गया है? तो अजंता एलोरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल की यहाँ पर बात हुई है, इसके अंदर गोल्डन कैलाश अवार्ड से नानेरा नामक मूवी को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और नानेरा नामक मूवी जो है यह राजस्थान की एक फिल्म हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन का मेजबान देश कौन सा रहा है? तो ये चीज़ तो आप सभी को पता होगी, 2023 के अंदर शंघाई सहयोग संगठन की जो अध्यक्षता की थी वह भारत के द्वारा ही की गई है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अब एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी तो भारत ने की, लेकिन जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किसने की? यह भी भारत ने ही की है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट सम्मेलन हैं जो आपको पता होने चाहिए। अब देख लेते हैं एससीओ के बारे में। एससीओ की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ छियानवे में एससीओ की स्थापना की गई। मुख्यालय इसका बीजिंग के अंदर है। अब सदस्य देशों की अगर बात करूं तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, हाल ही में एससीओ का एक नया सदस्य देश भी बना है और इसी के साथ अब एससीओ की सदस्य संख्या 8 से बढ़कर 9 हो चुकी है। पहले एससीओ के कुल मिलाकर 8 सदस्य देश हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में अब 9 सदस्य देश एससीओ के हो चुके हैं। अब नौवां कौन सा नया देश जुड़ा है तो उसका नाम हो जाता है ईरान। एक बार सारे ही सदस्य देशों को डिस्कस करेंगे, जैसे चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, भारत, पाकिस्तान, लास्ट में जो है वो है ईरान। ईरान हाल ही में एससीओ का नौवां सदस्य देश बन चुका है, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा किस देश के साथ पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन वन आयोजित किया गया है? तो भारतीय सेना के द्वारा पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास जो है जिसका नाम है साइक्लोन वन, यह भारत और मिस्र के बीच आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब देख लेते हैं साइक्लोन वन के बारे में। तो साइक्लोन वन भारत और इजिप्त अर्थात मिस्र के बीच आयोजित हुआ एक पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास है, जिसका आयोजन भारत के राजस्थान नामक राज्य में किया गया है। तो ये फैक्ट भी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट जो आपको ध्यान रखने वाली चीज है वो है भारत के साथ हुए कुछ अन्य देशों के युद्ध अभ्यास, जैसे तरकस अभ्यास। यह भारत और अमेरिका की सेना के बीच होने वाला एक युद्ध अभ्यास है। इसी के साथ धर्म गार्जियन अभ्यास, इसका तो आप सभी जानते हैं, भारत और जापान के बीच होने वाला एक युद्ध अभ्यास है। इसके साथ है डस्टलिक अभ्यास। डस्टलिक के बारे में भी आप लोग जानते होंगे, भारत और उज्बेकिस्तान की सेना के बीच किया जाने वाला एक युद्ध अभ्यास है। नेक्स्ट है फ्रिजेक्स अभ्यास। फ्रिजेक्स अभ्यास जो है यह भारत और फ्रांस की सेना के बीच किया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की उपविजेता टीम कौन सी रही है? तो यहाँ पर आपसे उपविजेता टीम के बारे में पूछ रहा है, अर्थात उपविजेता टीम रही है इसमें बेल्जियम। तो ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब एक बार देख लेते हैं पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन कहां पर किया गया? तो आयोजन हुआ था इसका ओडिशा के राउरकेला के बिरसा मुंडा नामक स्टेडियम में। यहीं पर अगर बात करूं विजेता कौन रहा, तो विजेता रहा जर्मनी। उपविजेता कौन रहा? उपविजेता जैसा कि मैंने आपको अभी बताया बेल्जियम इसके अंदर उपविजेता टीम बनी है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्थागत श्रेणी के तहत किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से पुरस्कृत किया गया है? तो संस्थागत श्रेणी के तहत अर्थात सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जो है यह दो श्रेणियों में दिया जाता है, एक तो संस्थागत श्रेणी में और एक व्यक्तिगत श्रेणी में। तो यहाँ पर संस्थागत श्रेणी की बात हुई है। संस्थागत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 के अंदर ओडिशा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण व लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है, अर्थात ए व बी दोनों। इसी के साथ आपको ध्यान रखनी है सुभाष चंद्र बोस की जयंती कब मनाई जाती है, तो प्रतिवर्ष 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की जयंती के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2023 में पुरुष एकल वर्ग का विजेता कौन बना है? तो योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2023 के अंदर पुरुष एकल का खिताब जो है वो कुनलावुत विति दर्शन ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहीं पर अगर महिला एकल की बात करूं तो महिला एकल का खिताब इसमें एन सी युंग ने जीत लिया है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2023-24 में भारत की आर्थिक विकास दर कितनी अनुमानित की गई है? तो यहाँ पर आपसे जीडीपी से ये क्वेश्चन बना है। कुल मिलाकर जीडीपी की जो अनुमानित दर रखी गई है वो है साढ़े छह परसेंट अर्थात सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। तो ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है और यह अनुमान आपका आर्थिक सर्वेक्षण के द्वारा लगाया गया है। एक बार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के बारे में भी पढ़कर चलेंगे। जैसे 31 जनवरी 2023 को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 पेश किया। इस आर्थिक सर्वेक्षण को मुख्य आर्थिक सलाहकार वी अनंत नागेश्वरन के नेतृत्व में तैयार किया गया। इस आर्थिक सर्वेक्षण की थीम क्या रखी गई? तो थीम थी मध्यावधि स्थिति, आशावादी तथा विश्वसनीय। ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से बन सकता है। नेक्स्ट जो इसके अंदर महत्वपूर्ण तथ्य के ऊपर चर्चा की गई वे थे अर्थव्यवस्था की विकास दर मार्च 2023 को समाप्त होने वाले वर्ष के लिए 7% वास्तविक रहने का अनुमान है। पिछले वित्त वर्ष में विकास दर 8.7 रही थी। इसी के साथ वित्त वर्ष 2023-24 के लिए जीडीपी विकास दर वास्तविक आधार पर 6.5 रहेगी। यही तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के दौरान राजकोषीय घाटा कितना अनुमानित किया गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा 6.4%। नेक्स्ट जो यहाँ पर इंपोर्टेंट पॉइंट बनता है कि भारत ने वर्ष 2070 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए नेट जीरो का संकल्प व्यक्त किया है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि नेट जीरो का संकल्प भारत ने किस वर्ष तक रखा है, तो यह संकल्प 2070 तक रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा पहली बार एविएशन गैस का निर्यात किस देश को किया गया है? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा जो पहली बार एविएशन गैस का निर्यात किया गया है वो पपुआ न्यू गिनी नामक देश को किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बजट 2023-24 के तहत व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था में कितनी आय को करमुक्त करने की घोषणा की गई है? तो आप सभी जानते होंगे पिछला जो बजट था 2022-23 का, उस, उसमें जो है वो कुल मिलाकर ढाई लाख रुपए तक की आय जो है वो करमुक्त की गई थी। लेकिन इस बार जो 2023-24 का बजट देखने के लिए मिला है उसमें कुल मिलाकर 3 लाख रुपए तक की आय को करमुक्त कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर भी मैंने यही चीज़ आपके लिए लिखी हुई है कि पहले जो बजट था उसमें ढाई लाख रुपए तक की आय को करमुक्त रखा गया था, परंतु वर्तमान में 3 लाख रुपए तक की आय को करमुक्त किया गया है। पहले आयकर की 6 स्लैब हुआ करती थी, परंतु अब वर्तमान में 5 स्लैब आयकर की कर दी गई हैं। ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा किसने प्रारंभ किया है? तो ये जो प्रोजेक्ट एलोरा है इसको हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और इस प्रोजेक्ट एलोरा को शुरू करने का उद्देश्य केवल और केवल भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देना है। ये चीज भी आपके लिए ध्यान रखने वाली है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल कहां पर आयोजित किया गया है? तो एशिया का जो पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल है वह मध्य प्रदेश के मंदसौर नामक जिले में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको एक स्टेटिक क्वेश्चन भी ध्यान रखना है कि भारत का जो एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है वो कहां पर स्थित है? तो भारत का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर के अंदर स्थित है, जिसका नाम है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन कहां पर किया गया है? तो ऑपरेशन सद्भावना, जैसा कि आपने कई बार इसका नाम सुना भी होगा, इसका आयोजन हाल ही में लद्दाख के अंदर किया गया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय संगीतकार कौन बने हैं? तो जिन्होंने 3 ग्रैमी पुरस्कार जीते हैं उनका नाम हो जाता है Ricky Kej. Option number 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। रिक्की केज एकमात्र ऐसे भारतीय संगीतकार हैं जिन्होंने अभी तक 3 ग्रैमी पुरस्कार को जीत लिया है। इसी के साथ आपको बताऊं कि ग्रैमी अवार्ड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ग्रैमी अवार्ड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय बन चुके हैं पंडित रविशंकर। तो इतना फैक्ट आपको इनसे ध्यान रखकर चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन बनी है? तो राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप की विजेता टीम बनी है आईटीबीपी अर्थात इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा किसे विश्व की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा प्रदान किया गया है? तो विश्व की पहली जो लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है वो विश्व भारती नामक यूनिवर्सिटी को दिया गया है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
इसी विश्व भारती यूनिवर्सिटी को शांति निकेतन के नाम से भी जाना जाता है। यह वही शांति निकेतन है जिसकी स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने 1921 के अंदर कलकत्ता में की थी। तो ये पूरा फैक्ट आपको ध्यान रखना है, कई बार इससे पहले भी एग्जाम में क्वेश्चन बन चुके हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा दक्षिण भारत की पहली औद्योगिक कॉरिडोर परियोजना की आधारशिला कहां पर रखी गई है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इसकी आधारशिला रखी गई है। दक्षिण भारत की पहली औद्योगिक कॉरिडोर परियोजना हाल ही में कर्नाटक के तुमकुरु में स्थापित की गई है। और तुमकुरु से ही आपको ध्यान रखना है कि एशिया की जो सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण फैक्ट्री है उसकी स्थापना भी तुमकुरु में ही हुई है, जिसका नाम हो जाता है Hindustan aeronautical limited. Next question है आपके सामने, राष्ट्रीय स्तर का दूसरा ग्रीन बॉन्ड किस नगर निकाय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो जो राष्ट्रीय स्तर का दूसरा ग्रीन बॉन्ड जारी किया है वो हाल ही में गाजियाबाद नगर निकाय के द्वारा जारी किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो Mathrubhumi book of the year 2023 इस पुरस्कार से हाल ही में डॉक्टर पैगी मोहन जी को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको बताऊं कि रिकी केज ये वही भारतीय संगीतकार हैं जिन्हें अभी तक 3 बार ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। यहीं पर अगर राखी कपूर की बात करूं तो राखी कपूर वे महिला हैं जिन्हें गोल्डन बुक अवार्ड 2023 से सम्मानित किया जा चुका है। तो ये दोनों ही फैक्ट आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत द्वारा भूकंप प्रभावित तुर्की व सीरिया की मदद के लिए कौन सा ऑपरेशन प्रारंभ किया गया है? तो तुर्की व सीरिया हाल ही में इन दोनों देशों के अंदर भूकंप के झटके देखने के लिए मिले थे। इसी कारण से भारत ने इन दोनों ही देशों के अंदर राहत व बचाव कार्यक्रम के लिए ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत की थी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑपरेशन दोस्त के बारे में तो आपको पता लग गया कि यह भूकंप प्रभावित तुर्की व सीरिया की मदद के लिए शुरू किया गया ऑपरेशन था। लेकिन अगर आपसे पूछे कि यूक्रेन में फंसे नागरिकों को भारत वापस लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन हुआ था, तो उसका नाम है ऑपरेशन गंगा। यहीं पर ऑपरेशन देवी शक्ति भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यह ऑपरेशन अफगानिस्तान में फंसे कुछ भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए शुरू किया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रकाशित विक्ट्री सिटी उपन्यास के लेखक कौन हो जाते हैं? तो विक्ट्री सिटी नामक जो उपन्यास है इसको हाल ही में सलमान रुश्दी जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत को वैश्विक स्तर पर कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो जो ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 है इसके अंदर भारत को वैश्विक स्तर पर 10वां स्थान प्राप्त हो चुका है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये तो थी बात ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 की। लेकिन अब 2023 के कुछ ऐसे सूचकांक को डिस्कस कर लेते हैं जो कई बार एग्जाम्स में पूछे जाते रहे हैं और इस बार भी पूछे जाने की काफी ज्यादा संभावना बन जाती है। पहला सूचकांक है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा। तो इस सूचकांक को मैं आपको पहले भी करा चुका हूं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 के अंदर भारत की स्थिति 161वें नंबर पर दर्ज की गई है।
दूसरा सूचकांक आ जाता है वैश्विक शांति सूचकांक 2023। तो वैश्विक शांति सूचकांक 2023 के अंदर भारत को 126वें स्थान पर दर्ज किया गया है। इसी सूचकांक के बाद आ जाता है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023। तो इस इंडेक्स में भारत की स्थिति 127वें नंबर पर दर्ज की गई है। नेक्स्ट आ जाता है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023। इस सूचकांक में भारत को 42वें नंबर पर दर्ज किया गया है। सभी सूचकांक आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाते हैं। आपको ये सभी सूचकांक एक साथ नोट करके चलने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत में पहली बार भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण अर्थात जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा लिथियम के भंडार की खोज कहां पर की गई है? तो इस न्यूज से तो आप भलीभांति रूप से परिचित होंगे। हाल ही में जम्मू कश्मीर के अंदर 59 लाख टन लिथियम के भंडार देखने के लिए मिले हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान किन तीन राज्यों को प्राप्त हुआ है? और जो शीर्ष तीन राज्य हैं वे कौन-कौन से हैं आपको बताना है। क्या वे महाराष्ट्र, हरियाणा, मध्य प्रदेश हैं, या फिर हरियाणा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश हैं, या फिर मध्य प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र हैं, या फिर राजस्थान, हरियाणा या मध्य प्रदेश हो जाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाता है महाराष्ट्र, हरियाणा और मध्य प्रदेश, अर्थात ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान महाराष्ट्र को दिया गया, दूसरे नंबर पर हरियाणा रहा और तीसरा नंबर जो है वो मध्य प्रदेश को दिया गया है। बात करूं खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहां पर हुआ, तो 2023 के अंदर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन मध्य प्रदेश के अंदर ही किया गया था। संस्करण 2023 में पांचवा खेला गया। पहले स्थान पर महाराष्ट्र को रखा गया, दूसरा हरियाणा और तीसरा इसमें मध्य प्रदेश को स्थान दिया गया है। तो उम्मीद करूंगा आप लोग एक एक क्वेश्चन को ध्यान से कवर कर रहे होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है? तो 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन जो है यह फिजी नामक देश के नाडी शहर में आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो प्रतिवर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? 10 जनवरी 1975 को ही नागपुर में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया था, इसीलिए तब से हर वर्ष 10 जनवरी को ही विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन दुबई के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर बात करूं सीओपी 15 का आयोजन कहां हुआ, तो सीओपी 15 अर्थात कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15 का आयोजन जो है वो मॉन्ट्रियल के अंदर किया गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला प्रीमियर लीग 2023 की सबसे महंगी खिलाड़ी कौन है जिन्हें आरसीबी द्वारा 3.4 करोड़ रुपए में खरीदा गया है? तो महिला प्रीमियर लीग 2023 की सबसे महंगी खिलाड़ी बनी है Smriti Mandhana. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। स्मृति मंधाना को हाल ही में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के द्वारा 3.4 करोड़ रुपए में खरीदा भी गया था, इसीलिए वे महिला प्रीमियर लीग 2023 की सबसे महंगी खिलाड़ी भी बन चुकी हैं। बात करूं महिला प्रीमियर लीग 2023 की विजेता कौन रही, तो विजेता हो जाती है मुंबई।
महिला प्रीमियर लीग में ऑरेंज कैप किसे दिया गया? तो ऑरेंज कैप मिली थी मैक लेमिंग को। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम की दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किस राज्य के पुलिस बल को प्रेसिडेंट कलर सम्मान प्रदान किया गया है? तो अमित शाह जो कि भारत के वर्तमान केंद्रीय मंत्री भी हो जाते हैं, इनके द्वारा हाल ही में हरियाणा पुलिस को प्रेसिडेंट कलर से भी सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत की पहली फ्रोजन लेक मैराथन जिसका नाम है लास्ट रन, इसका आयोजन कहां पर किया गया है? तो भारत की जो पहली फ्रोजन लेक मैराथन है लास्ट रन का आयोजन हाल ही में लद्दाख के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री द्वारा जल संरक्षण के प्रति जागरूकता के लिए जल जन अभियान का शुभारंभ कहां पर किया गया है? तो ये जो जल जन अभियान है इसकी शुरुआत राजस्थान के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र कहां पर स्थापित किया गया है? तो जो उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र है यह हरियाणा के गोरखपुर में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में डाउट ये होगा कि गोरखपुर नामक जिला तो उत्तर प्रदेश के अंदर पड़ता है। तो बिल्कुल सही बात आप लोगों ने सोची, गोरखपुर नाम का जिला जो है वो उत्तर प्रदेश के अंदर भी पड़ता है, लेकिन हरियाणा के अंदर भी एक गोरखपुर नाम का स्थान पड़ता है। उसी गोरखपुर की यहाँ पर बात हो रही है, इसलिए मैंने कोमा लगाकर यहाँ पर हरियाणा भी दिया हुआ है। तो ये जो उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र है यह हरियाणा के गोरखपुर नामक स्थान पर स्थापित किया गया है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इसी के साथ बात करूं हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा संग्रहालय कहां पर मिला है? तो यह हरियाणा के राखीगढ़ी में प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस भारतीय व्यक्ति को यूट्यूब का नया सीईओ बनाया गया है? तो यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं Neil Mohan. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब जैसा कि यूट्यूब एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इसी तरह से ट्विटर भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। इसकी भी हाल ही में नई सीईओ बनाई गई हैं जिनका नाम है लिंडा याकरिनो। और ट्विटर से आपके लिए एक वेरी लेटेस्ट क्वेश्चन भी बन जाता है कि ट्विटर का जो लोगो था जिस पर आपको एक चिड़िया छपी मिली, लोगो को बदलकर उसका नया लोगो कर दिया गया है जिसका नाम है एक्स। तो ये चीज आपको ध्यान रखकर चलनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? तो रणजी ट्रॉफी 2023 को हाल ही में सौराष्ट्र ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं सौराष्ट्र ने इसे किसे हराकर जीता, तो सौराष्ट्र ने रणजी ट्रॉफी 2023 की जो ट्रॉफी है यह बंगाल की टीम को हराकर जीती है, तो उपविजेता इसमें हो जाती है बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय रेलवे संघ और भारतीय रेलवे सुरक्षा बल द्वारा 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन कहां पर किया गया है? तो 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन जो है यह जयपुर के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और जैसा कि मैं आपको अभी रिवाइज कराया था कि सीओपी 15 का आयोजन कहां पर हुआ है, तो इसका आयोजन मॉन्ट्रियल के अंदर किया गया है। दोस्तों मेरा उद्देश्य यहां पर आपको बार-बार क्वेश्चन रिवाइज करा के उस क्वेश्चन को आपके दिमाग में फिट करा देना है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे अपने ग्रुप्स में भी भेज सकते हो और इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नीति आयोग का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो नीति आयोग के जो नए सीईओ बने हैं उनका नाम है BVR Subrahmanyam. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको ध्यान रखना है कि नीति आयोग के जो नए उपाध्यक्ष हैं उनका नाम क्या हो जाता है? तो उनका नाम हो जाता है सुमन के बेरी। ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय समूह वेदांत अर्थात जो वेदांत ग्रुप है किस अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के सहयोग से देश का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात में स्थापित करने जा रहा है? तो सबसे पहले आपसे क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना। भारत का एक समूह है जिसका नाम है वेदांत समूह। यह किस अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के सहयोग से भारत का जो पहला सेमीकंडक्टर प्लांट है गुजरात में स्थापित करने जा रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फॉक्सकॉन, अर्थात फॉक्सकॉन नामक अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक कंपनी के सहयोग से वेदांत ग्रुप देश का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात में स्थापित करेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यूनिसेफ इंडिया के द्वारा हाल ही में किसे राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया गया है? तो यूनिसेफ इंडिया के द्वारा हाल ही में आयुष्मान खुराना को राष्ट्रीय राजदूत के रूप में नियुक्त कर लिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहीं पर आपको कुछ अन्य महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर भी कवर करके चलने हैं, जैसे पेप्सिको के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? रणवीर सिंह। इस्माइल के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सचिन तेंदुलकर। प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी हैं? हरमनप्रीत कौर। हर्बा लाइफ के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? स्मृति मंधाना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा गेहूं की किस नई जलवायु स्मार्ट किस्म का विकास किया गया है? तो गेहूं की नई किस्म है एच डी तैंतीस पिचासी। इस किस्म का हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा विकास किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ अर्थात यूरोपियन यूनियन ने किस देश के साथ मिलकर विंडसर फ्रेमवर्क का निर्माण किया है? विंडसर फ्रेमवर्क का निर्माण जो है यूरोपियन यूनियन ने यूनाइटेड किंगडम के साथ मिलकर किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय ने मुख्य निर्वाचन और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति एक समिति के द्वारा करने का निर्देश दिया है। इस समिति में कौन-कौन शामिल होंगे? तो very very most important question हो जाता है। तो आपको बताना है इस समिति में प्रधानमंत्री शामिल होंगे या लोकसभा के विपक्ष के नेता शामिल होंगे या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश शामिल होंगे या ये सभी लोग ही इस समिति के सदस्य होने वाले हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, उच्चतम न्यायालय अर्थात सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया है कि जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं या फिर अन्य निर्वाचन आयुक्त हैं, इन सभी की नियुक्ति के लिए एक समिति का गठन किया जाएगा। उस समिति में जो है प्रधानमंत्री भी शामिल होंगे, लोकसभा में विपक्ष के नेता जो हैं वे भी शामिल होंगे और भारत के मुख्य न्यायाधीश भी शामिल होंगे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये तीनों ही व्यक्ति इस समिति के सदस्य होने वाले हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सातवें अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर किया है? वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा सातवें अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो इस खिताब को भी अपने भारत ने ही जीत लिया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आपसे बताऊं कि जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहां पर हुआ था, तो इसका आयोजन जो है वो ईरान के अंदर किया गया था। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। और ईरान से आपको याद रखना है कि ईरान हाल ही में एससीओ का नौवां सदस्य देश बन चुका है, तो इसीलिए अब एससीओ के सदस्य देशों की संख्या कितनी हो गई है? 9। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का तिरपनवां जिला किसे घोषित किया गया है? तो एमपी का जो तिरपनवां जिला है वह बन चुका है मऊगंज। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको ध्यान रखना है भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व किसे घोषित किया गया है? तो रानीपुर टाइगर रिजर्व जो कि उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व है, इसे हाल ही में भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। और ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर माणिक साहा हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री चुने गए हैं? तो डॉक्टर माणिक साहा जो हैं ये हाल ही में त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री चुने गए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इसी के साथ आपको कुछ चर्चित राज्यों के मुख्यमंत्री भी बता देता हूं। जैसे मेघालय के नए मुख्यमंत्री बने हैं कॉनराड संगमा, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने हैं एकनाथ शिंदे, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, नागालैंड के नए मुख्यमंत्री बने हैं नेफ्यू रियो। तो ये सभी मुख्यमंत्री आपकी उंगलियों पर होने चाहिए ताकि आपके एग्जाम में आने वाला कोई भी क्वेश्चन आपसे गलत ना हो सके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 2023 में प्रिट्जकर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो प्रिट्जकर अवार्ड 2023 के अंदर हाल ही में बालकृष्ण दोषी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट मेरापी ज्वालामुखी जिसमें हाल ही में विस्फोट हुआ है, यह कहां पर स्थित है? तो फ्रेंड्स माउंट मेरापी ज्वालामुखी जो है यह इंडोनेशिया के अंदर स्थित हो जाता है और इसमें हाल ही में विस्फोट देखने के लिए मिला है, तो इसलिए यह विषय भी काफी चर्चा का बन रहा है। इससे क्वेश्चन बनने की काफी संभावना है, तो इसको भी मिस मत करना। अब इसी के साथ आपको कुछ अन्य ज्वालामुखी के नाम बता देता हूं तथा उनकी स्थिति भी आपको साथ के साथ बताकर चलूंगा वे कहां पर स्थित हैं। जैसे पहले नंबर पर आ जाता है माउंट सिनपुंग ज्वालामुखी, यह इंडोनेशिया के अंदर स्थित है। दूसरा है कोटापैक्सी ज्वालामुखी, यह इक्वाडोर के अंदर स्थित है। तीसरा है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी, यह भूमध्य सागर में पड़ता है। चौथा है मोना लोआ ज्वालामुखी, यह अमेरिका के हवाई द्वीप पर पड़ता है। पांचवा आ जाता है किलिमंजारो ज्वालामुखी, यह अफ्रीका के तंजानिया में पड़ता है। तो इन सभी ज्वालामुखी के नाम व इनकी स्थिति व इनका स्थान आपको ध्यान रखना है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में अंतर संसदीय संघ की 146वीं बैठक का आयोजन कहां पर किया गया है? तो इस बैठक का आयोजन हाल ही में बहरीन के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर कहां पर स्थापित किया जा रहा है? तो जो भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर है इसकी स्थापना उत्तराखंड के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो ये क्वेश्चन अपने आप में एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन हो जाता है। हाल ही में विश्व के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का दर्जा सिद्धा रुद्धा स्वामी नामक रेलवे स्टेशन को दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस, इसकी कुल दूरी 1.5 किलोमीटर अर्थात 1.5 किलोमीटर की तय की गई है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ मूल गीत श्रेणी का ऑस्कर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो क्वेश्चन को ध्यान से समझना, ऑस्कर पुरस्कार 2023 के अंदर मूल गीत श्रेणी के अंदर सर्वश्रेष्ठ गीत का पुरस्कार किसे दिया गया है, ये चीज आपसे पूछना चाहता है। तो मूल गीत श्रेणी के तहत सबसे सर्वश्रेष्ठ गीत का अवार्ड जो है ऑस्कर पुरस्कार के अंदर किस गीत को दिया गया है? नातू नातू नामक गीत को दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जैसा कि आपने देखा भी होगा, नातू नातू गीत अपने आप में काफी चर्चा का गीत हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में पहली बार मेथनॉल से चलने वाली बसों को कहां पर लॉन्च किया गया है? तो देश के अंदर पहली बार मेथनॉल से चलने वाली बस बेंगलुरु के अंदर शुरू की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो व्यास सम्मान 2022 हाल ही में ज्ञान चतुर्वेदी को इससे सम्मानित करने की घोषणा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सुपर बग के खिलाफ नई जीवाणु रोधी अणु I I T R zero zero six nine three की खोज किसने की है? तो ये जो जीवाणु रोधी अणु बनाया गया है इसकी खोज हाल ही में आई I T Roorkee के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स, आप लोग इस वीडियो में देख पा रहे होंगे मैंने आपके लगभग हर एक टॉपिक से इस वीडियो में क्वेश्चन लिए हैं। और याद रखना मेरे भाई, इस महामैराथन को जो भी कोई दिल से पूरी करेगा उसके एग्जाम में करंट अफेयर का आने वाला क्वेश्चन इस वीडियो से आपको बाहर देखने के लिए नहीं मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहां पर स्थित है? तो ट्यूलिप गार्डन की बात हुई है, इस क्वेश्चन से आप भलीभांति रूप से परिचित होंगे। एशिया का जो सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है यह श्रीनगर के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो सरस्वती सम्मान 2022 से हाल ही में शिवशंकरी जी को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इन्हें यह सम्मान इनके उपन्यास सूर्यवंशम के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीजल परिवहन के लिए 131.5 किलोमीटर लंबी मैत्री पाइपलाइन किन देशों के बीच शुरू की गई है? तो ये जो मैत्री पाइपलाइन है इसकी शुरुआत हाल ही में भारत और बांग्लादेश के मध्य की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
भारत और बांग्लादेश के मध्य ही एक एक्सप्रेस ट्रेन चलती है जिसका नाम है बंधन एक्सप्रेस। आप एसएससी या यूपी के किसी भी प्रीवियस ईयर को उठाकर देखोगे तो इस बंधन एक्सप्रेस से भी आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य के सुंदरजा आम को जीआई टैग मिला है? ये मध्य प्रदेश का एक प्रसिद्ध आम हो जाता है और इसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। अब जीआई टैग का जैसा कि क्वेश्चन बना है तो जीआई टैग और किस किस प्रोडक्ट को दिया गया है और किस राज्य का वो प्रोडक्ट फेमस है, ये भी एक बार देख लेते हैं। जैसे कि बनारसी पान, आप सभी लोग जानते हैं बनारस का बनारसी पान काफ़ी फेमस है, तो बनारस जो है वो उत्तर प्रदेश के अंदर पड़ता है, तो उत्तर प्रदेश के बनारसी पान को भी जीआई टैग दिया गया है। रामनगर का बैंगन, रामनगर भी उत्तर प्रदेश के अंदर पड़ता है, तो उत्तर प्रदेश के रामनगर के बैंगन को भी जीआई टैग दिया गया है। अलीगढ़ का ताला, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के ताले को भी जीआई टैग मिला है और उत्तर प्रदेश के हाथरस के हींग को भी जीआई टैग दिया गया है। तो उत्तर प्रदेश से इन सभी प्रोडक्ट को जो है जीआई टैग मिले हैं, ये सभी आपको प्रॉपर रूप से नोट करके चलने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने partnership for healthy cities award 2023 के तहत किस भारतीय शहर को सम्मानित किया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसे आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी जानते हैं, इसने partnership for healthy cities award 2023 के तहत हाल ही में बेंगलुरु शहर को सम्मानित किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023, जिसे आप विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 के नाम से भी जानते हैं, इसमें भारत को किस पायदान पर रखा गया है? तो ये वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट सूचकांक हो जाता है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 की अगर बात करूं, इसमें भारत को 126वां स्थान दिया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इसी के साथ कुछ अन्य सूचकांक को भी साथ के साथ कवर करके चलेंगे ताकि आपको एक्स्ट्रा कुछ भी ना पढ़ने की जरूरत पड़े। पहला पॉइंट बन जाता है वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या रखी गई है। तो वैश्विक भूख सूचकांक से यहां पर मतलब है वैश्विक भुखमरी सूचकांक या वर्ल्ड हंगर इंडेक्स भी आप इसे बोल सकते हो। 2022 के अंदर इस सूचकांक में भारत की रैंक थी 107, तो 107 आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या रखी गई है? तो भारत की rank global fire power index में चौथे नंबर पर रखी गई है। नेक्स्ट है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या रही? तो भारत की रैंक रही है 13वीं। नेक्स्ट है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या रखी गई है? तो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया 126वीं रैंक हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 के अंदर भारत की रखी गई है। नेक्स्ट आ जाता है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 के अंदर कर्नाटक को तो पहला स्थान दिया गया और उत्तर प्रदेश को अंतिम स्थान दिया गया है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एशिया के सबसे बड़े 4 मीटर अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन कहां पर किया गया है?
तो एशिया का जो सबसे बड़ा 4 मीटर का अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है, इसका उद्घाटन हाल ही में उत्तराखंड के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एशियाई बिलियर्ड्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो एशियाई बिलियर्ड्स 2023 का खिताब हाल ही में पंकज आडवाणी जी ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट के सदस्य के रूप में हाल ही में मिस्र देश को शामिल कर लिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब आपके ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष कौन हो जाते हैं? तो अध्यक्ष हैं डिल्मा रोसेज। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। इसी के साथ नाटो का 31वां नया सदस्य देश भी बन चुका है जिसका नाम है फिनलैंड। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनने की बहुत ही ज्यादा संभावना है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, एससीओ का भी एक नया सदस्य देश बना है जिसका नाम है ईरान। तो एससीओ के वर्तमान में कितने सदस्य देश हो चुके हैं? 9। और नाटो के वर्तमान में कितने सदस्य देश हो चुके हैं? 31। इकतीसवां कौन सा बना है? फिनलैंड। ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है, एक एक पॉइंट को अपने साथ के साथ नोट करके चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित का नोबेल पुरस्कार जिसे एबल पुरस्कार कहा जाता है, एबल पुरस्कार 2023 में किसे प्रदान किया गया है? एबल पुरस्कार 2023 से हाल ही में लुइस कैफरेली को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और लुइस कैफरेली ये अर्जेंटीना के रहने वाले हैं जिन्हें एबल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सफलतापूर्वक लॉन्च होने वाला पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट कौन सा है? तो विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट हो जाता है टेरान 1, जो कि सफलतापूर्वक लॉन्च हो चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड्स के द्वारा गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 से हाल ही में शक्तिकांत दास को सम्मानित कर दिया गया है। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के 25वें और वर्तमान गवर्नर भी हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यूरोपीय भौगोलिक संकेत प्राप्त करने वाला भारतीय उत्पाद कौन सा बना है? तो यूरोपीय भौगोलिक संकेत प्राप्त करने वाला एक भारतीय उत्पाद बन चुका है कांगड़ा चाय। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको कुछ प्रसिद्ध भारतीय उत्पाद व उनके जगह के स्थान आपको बता देता हूं, जैसे मिर्ची चावल। चावल जो है यह बिहार का एक प्रसिद्ध भारतीय उत्पाद है। नेक्स्ट है बसोहली पेंटिंग, यह जम्मू कश्मीर की प्रमुख पेंटिंग हो जाती है। नेक्स्ट है कंबम अंगूर, यह तमिलनाडु के काफी फेमस अंगूर हो जाते हैं। नेक्स्ट है मना मदुरई मिट्टी के बर्तन। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं मदुरई नामक जगह जो है यह तमिलनाडु के अंदर पड़ती है। तो इस मदुरई का नाम आते ही आपको पता हो जाना चाहिए कि ये तमिलनाडु के मिट्टी के बर्तनों की बात कर रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान ने किस नाम से भारत की पहली गिर नस्ल की क्लोन मादा बछड़ा का उत्पादन किया है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान के द्वारा हाल ही में गंगा के नाम से भारत की पहली गिर नस्ल की क्लोन मादा का बछड़ा उत्पादन किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको बताऊं राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है, तो यह हरियाणा के करनाल नामक जिले में स्थित हो जाता है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, वर्ल्ड ट्री सिटी लिस्ट 2022 में किस भारतीय शहर को शामिल किया गया है? तो वर्ल्ड ट्री सिटी लिस्ट 2022 के अंदर मुंबई को शामिल कर लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन आर्टेमिस 2 के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन होंगी? तो मिशन आर्टेमिस 2 के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है Christina Koch. Option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर कौन बनी है? तो टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदर अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बन चुकी हैं Kim Cotton. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, एप्पल ने किस भारतीय शहर में अपना रिटेल स्टोर खोला है? तो एप्पल का जो पहला रिटेल स्टोर है यह भारत के मुंबई नामक शहर में खोला जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट हाथी के 30 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में उत्सव का आयोजन कहां पर किया गया है? तो यह जो गज उत्सव है इसका आयोजन हाल ही में असम के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात हुई है प्रोजेक्ट हाथी की, तो प्रोजेक्ट हाथी की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे के अंदर की गई थी। उत्सव का आयोजन इसी प्रोजेक्ट हाथी के 30 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में किया गया है। गज उत्सव का आयोजन जैसा कि मैंने आपको बताया असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में किया गया है, तो आपसे राष्ट्रीय उद्यान का नाम भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान किसे बनाया गया है? तो जो भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान बनी है उनका नाम है Sushma Patel. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में निर्वाचन आयोग ने किस राजनीतिक दल का राष्ट्रीय दर्जा समाप्त कर दिया है? तो हाल ही में निर्वाचन आयोग के द्वारा तृणमूल कांग्रेस, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस, इन सभी के दर्जे जो हैं वे समाप्त कर दिए हैं। अर्थात अब वर्तमान में भारत के अंदर कुल 6 राष्ट्रीय पार्टी बची हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली semi high speed regional rail service जिसका नाम है रैपिड एक्स का संचालन कहां पर किया जा रहा है? तो रैपिड एक्स नामक भारत की पहली semi high speed regional rail service है जिसका संचालन जो है यह दिल्ली एनसीआर के अंदर किया जा रहा है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फेमिना मिस इंडिया 2023 की विजेता कौन बनी है? तो फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है नंदिनी गुप्ता जी ने। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नंदिनी गुप्ता कहाँ की रहने वाली हैं? नंदिनी गुप्ता राजस्थान की रहने वाली हैं। ये क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 फीट की प्रतिमा का अनावरण कहां पर किया गया है?
तो जो भारत की सबसे ऊंची डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 फुट की प्रतिमा है, इसका अनावरण हाल ही में तेलंगाना के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस प्रतिमा का अनावरण तेलंगाना के हैदराबाद नामक शहर में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रतिष्ठित संती काबा मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो शांति काबा मानवतावादी पुरस्कार है, इससे हाल ही में वांगचुक जी को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो है आशा भोसले जी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इनसे पहले जो पहला दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार था यह नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय ने सूडान में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो अक्सर ऑपरेशन से भी काफी क्वेश्चन एग्जाम्स में बनते रहते हैं, तो, तो इसलिए मैंने आपको दो तीन ऑपरेशन पहले ही कवर करा दिए थे। अब इसके बाद जो काफी इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है उनको यहाँ पर देख लेते हैं। सूडान में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए भारत ने हाल ही में ऑपरेशन कावेरी की शुरुआत की थी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑपरेशन गंगा कहाँ चलाया गया था? तो ऑपरेशन गंगा यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए चलाया गया था। ऑपरेशन देवी शक्ति कहाँ चलाया गया था? ऑपरेशन देवी शक्ति की शुरुआत अफगानिस्तान में की गई थी। इसी के साथ ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत कहाँ हुई? तो तुर्की में भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत की गई थी। ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पीएम मोदी ने भारत की पहली वाटर मेट्रो को कहां प्रारंभ किया है? तो यहां पर बात हुई है भारत की पहली वाटर मेट्रो की। तो भारत की जो पहली वाटर मेट्रो है इसका शुभारंभ कोच्चि के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब आपसे एक क्वेश्चन और बन सकता है जिसको लेकर आप काफी कंफ्यूज हो जाओगे, जैसे भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो की शुरुआत कहां पर हुई। लेकिन यहां पर आपसे पूछा था भारत की पहली वाटर मेट्रो और यहां पे आपसे पूछ रहा है भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो। तो दोनों क्वेश्चन में बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, दोनों क्वेश्चन को ध्यान से देखना। भारत की जो पहली वाटर मेट्रो है उसकी शुरुआत तो कोच्चि के अंदर हो चुकी है, लेकिन जो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो है इसकी शुरुआत कहां पर हुई? इसकी शुरुआत हुई कोलकाता के अंदर। तो ये चीज भी आपको नोट करके चलनी है। दोनों क्वेश्चन को एक साथ नोट करके चलना ताकि आपको एग्जाम में आए तो कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो अड़सठवें जो फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 के अंदर प्रदान किए गए हैं, इनके अंदर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जो है वो गंगूबाई काठियावाड़ी नामक फिल्म को दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहीं पर अगर आपको बताऊं बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला, तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला राजकुमार राव को और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला आलिया भट्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने भारत के पहले डिजिटल साइंस पार्क का शिलान्यास कहां पर किया है?
तो जो भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क है इसका शिलान्यास हाल ही में केरल के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश के साथ ऐतिहासिक परमाणु रक्षा समझौता वाशिंगटन घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यूएसए ने हाल ही में दक्षिण कोरिया के साथ ऐतिहासिक परमाणु रक्षा समझौते वाशिंगटन घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी जल निकायों की पहली गणना के अनुसार सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य कौन सा बना है? तो सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य बन चुका है पश्चिम बंगाल। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो जो पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन है 2023 के अंदर इसका आयोजन न्यूयॉर्क के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय क्वांटम मिशन को किस अवधि के लिए प्रारंभ किया है? तो जो केंद्र सरकार का राष्ट्रीय क्वांटम मिशन है इसे केंद्र सरकार के द्वारा हाल ही में 2030-31 की अवधि के लिए प्रारंभ किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वित्त वर्ष 2023 में भारत का सर्वाधिक निर्यात वाला जिला कौन सा बना है? तो 2023 के अंदर भारत का सर्वाधिक निर्यात करने वाला जिला बन चुका है गुजरात का जामनगर जिला। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान फिल्म फेस्टिवल 2023 में मानद पाल्मे डी और किसे सम्मानित किया गया है? तो कान फिल्म फेस्टिवल 2023 इस महोत्सव का आयोजन फ्रांस के अंदर किया जाता है। इसके अंदर मानद पाल्मे डी और माइकल डगलस को हाल ही में सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, भारत की मेजबानी में एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहां पर किया गया है? तो भारत की मेजबानी के तहत एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन गोवा के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो के तहत किस राज्य के गांव 100% ओडीएफ प्लस घोषित हो चुके हैं? स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो के तहत तेलंगाना राज्य के 100% गांव जो हैं वे ओडीएफ प्लस घोषित हो चुके हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलने के अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो चलने के अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य बना है पंजाब राज्य। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो Laureus sportsman of the year 2023 का पुरस्कार लियोनेल मेस्सी को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला astronomical society Govind Swarup life time award 2022 किसे प्रदान किया गया है? इस अवार्ड से हाल ही में प्रोफेसर जयंत विष्णु नार्लिकर को सम्मानित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के बयासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो ध्यान से देखना, यहाँ पर बयासीवें ग्रैंड मास्टर की बात हो रही है। तो भारत के जो बयासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं उनका नाम है Vuppala Praneeth. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इनसे पहले वाले जो इनसे पहले वाले जो ग्रैंड मास्टर थे उनका नाम था सायंतन दास, जो कि इक्यासीवें नंबर के ग्रैंड मास्टर थे। अगर अस्सीवें नंबर के ग्रैंड मास्टर आपसे पूछ ले तो अस्सीवें ग्रैंड मास्टर थे Vignesh N R. Next question है, पीएम मोदी के दौरे के दौरान किस देश में हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया था? तो ये भी इंडिया के लिए काफ़ी बड़ी उपलब्धि हो जाती है, अर्थात इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उस देश के अंदर जाते हैं और उस देश के अंदर जो हैरिस पार्क स्थित है उस, उस हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया गया। तो यह घटना ऑस्ट्रेलिया की है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2000 किलोमीटर तक मारक क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल खैबर, इस खैबर नामक मिसाइल का सफल परीक्षण कहां पर किया गया है? तो इसका सफल परीक्षण ईरान के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन कब किया था? तो नए संसद भवन का उद्घाटन जो है पीएम मोदी के द्वारा 28 मई 2023 को किया गया था। उसी दिन वीर सावरकर उसी दिन वीर सावरकर की जयंती भी थी। तो क्वेश्चन आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा नए संसद भवन का उद्घाटन किसकी जयंती पर किया गया? तो आपका आंसर हो जाएगा वीर सावरकर की जयंती पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉलीवुड का ऑस्कर अर्थात आईआईएफए 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो बॉलीवुड के ऑस्कर कहे जाने वाले आईआईएफए अवार्ड 2023 के अंदर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जो है वो दृश्यम 2 नामक फिल्म को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस, इसी अवार्ड के तहत सर्वश्रेष्ठ एक्टर का अवार्ड किसे मिला? तो सर्वश्रेष्ठ एक्टर बने हैं ऋतिक रोशन। सर्वश्रेष्ठ एक्ट्रेस अर्थात सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला आलिया भट्ट को। ये चीज भी आपको ध्यान रखकर चलनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2023 का खिताब जीतने वाली टीम कौन सी है? तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आईपीएल 2023 का खिताब जीतने वाली टीम है Chennai super king. Option number 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ अगर आपको बताऊं कि 2023 के अंदर आईपीएल का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है, तो 2023 के अंदर आईपीएल का 16वां संस्करण आयोजित किया गया है। विजेता कौन बना? विजेता बनी चेन्नई सुपर किंग। उपविजेता कौन रहा? गुजरात टाइटंस को हराकर चेन्नई सुपर किंग विजेता बनी, तो गुजरात टाइटन इसमें उपविजेता हो चुकी है। ऑरेंज कैप किसे मिली? ऑरेंज कैप मिली शुभमन गिल को। पर्पल कैप किसे मिली? पर्पल कैप से सम्मानित किए गए मोहम्मद शमी। तो ये सभी फैक्ट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो एक एक क्वेश्चन को नोट करके चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडगर रिंकेविक्स किस देश के पहले समलैंगिक राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो एडगर रिंकेविक्स जो हैं ये हाल ही में लताविया के पहले समलैंगिक राष्ट्रपति चुने गए हैं। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब जैसा बात हुई है लताविया के राष्ट्रपति की, तो इसी के साथ कुछ अन्य देशों के महत्वपूर्ण राष्ट्रपति को भी एक साथ कवर करके चलेंगे। जैसे ब्राजील के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने हैं लूला डी सिल्वा। नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? रामचंद्र पोंडेला।
न्यूजीलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? Chris Hipkins. Nigeria के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? बोला टिनुबू। तो ये सभी राष्ट्रपति आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनको भी साथ के साथ नोट करके चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के अध्यक्ष बने हैं डेनिस फ्रांसीसी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लीपर कोच वाली 100 वंदे भारत ट्रेन बनाने का टेंडर प्राप्त करने वाली एल्स्टोम कंपनी का संबंध किस देश से है? तो ये जो एल्स्टोम कंपनी है इसे हाल ही में भारत के द्वारा 100 वंदे भारत ट्रेन बनाने का जो है वो टेंडर दिया जा चुका है और यह फ्रांस की एक कंपनी हो जाती है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरब सागरीय चक्रवात बिपरजोय का नामकरण किस देश के नाम पर किया गया है? तो इसका नामकरण बांग्लादेश के द्वारा हाल ही में किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the chain of the yellow star से सम्मानित किया गया है? तो grand order of the chain of the yellow star यह सुरीनाम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिससे हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाटो के इतिहास का अब तक का सबसे बड़ा हवाई अभ्यास जिसका नाम है एयर डिफेंडर 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो इस एयर डिफेंडर 2023 का आयोजन हाल ही में जर्मनी के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व की पहली विंड टनल जिसका नाम है जे एफ ट्वेंटी टू, इसका निर्माण किसने किया है? तो संसार की पहली विंड टनल है जिसका नाम है जे एफ ट्वेंटी टू, इसका निर्माण हाल ही में चीन के द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? तो विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम रही है ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑस्ट्रेलिया ने यह खिताब भारत को हराकर जीता है, तो उपविजेता टीम हो जाती है भारत। बात करूं विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का कौन सा संस्करण खेला गया है, तो इसका दूसरा संस्करण 2023 के अंदर खेला जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत में इवोल्व मिशन किसने प्रारंभ किया है? तो यह जो इवोल्व मिशन है यह भारत में सिडबी के द्वारा प्रारंभ किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सिडबी की आपको फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए और सिडबी की आपको स्थापना से लेकर मुख्यालय का भी पता होना चाहिए। सबसे पहले बात करूंगा सिडबी की फुल फॉर्म क्या हो जाती है। तो small industrial development bank of India इसकी पूरी फुल फॉर्म हो जाती है, जिस, जिसे आप लघु उद्योग बैंक के नाम से भी जानते हैं। इसका मुख्यालय लखनऊ के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो 2021 का जो गांधी शांति पुरस्कार है यह हाल ही में गीता प्रेस गोरखपुर को दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 45वें यूरोपियन निबंध पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो 45वें यूरोपियन निबंध पुरस्कार से हाल ही में अरुंधति राय को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और अरुंधति राय वही महिला हैं जिन्हें बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला भी कहा जाता है। इन्हें the God of small things के लिए बुकर पुरस्कार दिया गया था, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 21 जून 2023 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो 21 जून 2023 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का हाल ही में नौवां संस्करण आयोजित किया गया था। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर बात करूं इसकी शुरुआत कब हुई, तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को मनाने की शुरुआत 2015 में की गई थी। 2015 में पहला योग दिवस, 2015 के अंदर पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया, लेकिन 2023 में नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया है। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम भी रखी गई जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। थीम रही वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स कहां पर बनाया जा रहा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स है यह महाराष्ट्र के अंदर बनाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की पहली पोर्ट टैक्सी परियोजना कहां पर प्रारंभ हुई है? तो भारत की पहली पोर्ट टैक्सी परियोजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नीति आयोग ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास दर का अनुमान कितना लगाया है? तो यह अनुमान नीति आयोग के द्वारा लगाया गया है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और इस अनुमान को 6.5% बताया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व के सबसे लंबे गीत का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किस गीत ने स्थापित किया है? तो विश्व के सबसे लंबे गीत का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो श्री रामचरितमानस जी ने स्थापित कर दिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, हाल ही में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए मिशन परिवर्तन कहां पर प्रारंभ किया गया है? तो स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करने के लिए मिशन परिवर्तन की शुरुआत बिहार के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करूं, स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम की शुरुआत हाल ही में कहां पर की गई है? तो हाल ही में स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम उत्तराखंड के अंदर शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना किसने प्रारंभ की है? तो बेरोजगार युवाओं के लिए हाल ही में मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक Draupadi Murmu tribal hinterlands to Raisina hills के लेखक कौन हो जाते हैं? तो इस पुस्तक को हाल ही में कस्तूरी रे के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ है? तो उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन जापान के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
जी सेवन जैसा कि आपको नाम से ही स्पष्ट है, 7 देशों का समूह है। इसमें कौन-कौन से देश आ जाते हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूएसए। ये 7 सदस्य देश इसके हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 42वां आसियान शिखर सम्मेलन कहां पर प्रारंभ किया गया है? तो 42वां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन इस बार इंडोनेशिया के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसकी थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो थीम रखी गई थी Asian affairs epicentre of growth. Next question है, हाल ही में क्वाड शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर हुआ है? तो क्वाड शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन भी जापान के अंदर ही किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब आपको यहाँ पर बता दूं, क्वाड के अंदर 4 देश आते हैं जिनमें जिनका नाम है भारत, अमेरिका, जापान व ऑस्ट्रेलिया। ये 4 सदस्य देश हो जाते हैं क्वाड के, जो कि क्वाड ग्रुप में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंकर जिसका नाम है लिसा, इसका अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो भारत की पहली एआई एंकर लिसा का अनावरण हाल ही में उड़ीसा के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हाल ही में भारत और किस देश ने 3 स्कॉर्पियन पनडुब्बी के निर्माण के लिए समझौता किया है? तो भारत ने यह समझौता फ्रांस के साथ कर लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अगर आपको बताऊं फ्रांस से बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो ये भी एक बार देख लेते हैं। प्रधानमंत्री मोदी को फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान Grand France of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। यहीं पर टाटा सन्स के जो चेयरमैन हैं जिनका नाम है एन चंद्रशेखरन, इनको फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। और एक क्वेश्चन आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है कि भारत हाल ही में फ्रांस के एक शहर में अपना नया वाणिज्य दूतावास खोलने वाला है, तो उस शहर का नाम क्या है? तो उस शहर का नाम है मर्सिल, अर्थात भारत फ्रांस के मर्सिल नामक शहर में अपना एक नया वाणिज्य दूतावास खोलने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में सरकार ने कब तक 100 मिलियन टन कोयले को गैसीकृत करने का लक्ष्य रखा है? तो यह लक्ष्य सरकार ने 2030 तक रख दिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने बढ़ती खाद्य कीमतों से निपटने के लिए आपातकाल की घोषणा की है? तो इस आपातकाल को हाल ही में नाइजीरिया ने लगा दिया है। नाइजीरिया देश के अंदर बढ़ती खाद्य कीमतों से निपटने के लिए इस आपातकाल की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 4 रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? तो भारत का पहला हवाई अड्डा जिसके खुद के अपने पास 4 रनवे हैं वह बन चुका है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि दिल्ली के अंदर स्थित है। अब दिल्ली से आपको ध्यान रखना है, दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, वर्तमान उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत के लिए दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो भारत के लिए दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन चुके हैं Ravichandran Ashwin. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में अडानी ग्रुप्स ने कहां पर भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना की शुरुआत की है?
तो इस बिजली परियोजना की शुरुआत हाल ही में झारखंड के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब झारखंड से आपको दो तीन क्वेश्चन और ध्यान रखने हैं। जैसे देश का सबसे बड़ा हाई कोर्ट भी झारखंड में ही बनाया गया है। झारखंड के हाल ही में नए राज्यपाल भी बने हैं जिनका नाम है सीपी राधाकृष्णन। बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति किस राज्य की है? तो वह राज्य भी झारखंड ही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंबलडन ओपन 2023 के अंदर पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो विंबलडन ओपन 2023 के तहत पुरुष एकल का खिताब जीत चुके हैं Carlos Alcaraz. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं Arvind Kumar. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के बाहर कहां पर आईआईटी दिल्ली का कैंपस स्थापित किया जाएगा? तो भारत के बाहर पहली बार अबू धाबी के अंदर आईआईटी दिल्ली का कैंपस जो है वो स्थापित होने वाला है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी को राष्ट्रपति की निर्यात परिषद में नियुक्त किया है? यूएसए के वर्तमान राष्ट्रपति हैं जो बाइडन। इन्होंने हाल ही में एक भारतीय अमेरिकी को राष्ट्रपति की निर्यात परिषद में नियुक्त कर लिया है। इनका नाम है Shamina Singh. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ से आप इनकी फोटो देखकर भी पहचान कर सकते हो। इसी के साथ आपको बता दूं, चंद्रयान मिशन 3 के डायरेक्टर कौन हैं? तो इसके डायरेक्टर हैं पी वीर मुथुवेल। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया की नई सीईओ कौन बनी है? इनका नाम है इरीना घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में जारी नीति आयोग के द्वारा निर्यात तैयारी सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो निर्यात तैयारी सूचकांक के अंदर तमिलनाडु राज्य शीर्ष पर रहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हाल ही में किसने बैडमिंटन में सबसे तेज प्रदर्शन करके गिनीज वर्ल्ड का रिकॉर्ड तोड़ दिया है? यह रिकॉर्ड हाल ही में सात्विक साईराज जी ने तोड़ दिया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जैसा कि आप सभी जानते हैं हर बार सिंगापुर देश ही शीर्ष पर रहता है, तो इस बार भी सिंगापुर ही शीर्ष पर रहा है। ग्लोबल शांति सूचकांक 2023 में दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा रहा? तो दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश रहा था आइसलैंड। ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में सबसे शीर्ष स्थान किस यूनिवर्सिटी को मिला? तो वो मिला था एमआईटी यूनिवर्सिटी को, जिसका नाम हो जाता है Massachusetts Institute of Technology. Next question पे चलते हैं। हाल ही में फ्रांसीसी सरकार द्वारा किस भारतीय संगीतकार को शेवेलियर अवार्ड प्रदान किया गया है? तो शेवेलियर अवार्ड से दो भारतीय संगीतकारों को सम्मानित किया गया है। पहले हैं अरुणा साईराम, दूसरे हैं शशांक सुब्रमण्यम। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में एडीबी ने, एडीबी अर्थात एशियन डेवलपमेंट बैंक ने चालू वित्त वर्ष में भारत की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो मैंने आपको भारत की वृद्धि दर के बारे में एडीबी का अनुमान भी बताने जा रहा हूं, इससे पहले नीति आयोग का अनुमान भी बताया और उससे पहले इस वीडियो की शुरुआत में आपको आर्थिक सर्वेक्षण का अनुमान भी बताया था। तो एडीबी के अनुसार जो भारत की आर्थिक वृद्धि दर रहने वाली है वह है 6.4%। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राग प्रकाश नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने इस राग प्रकाश नामक पुस्तक का विमोचन किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन है, हाल ही में किसने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार जीत लिया है? अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार हाल ही में थलिप्पल प्रदीप को दिया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ कुछ अन्य महत्वपूर्ण पुरस्कार को भी देखकर चलते हैं, जैसे प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार 2023 के अंदर किसे मिला है? तो पेन पिंटर पुरस्कार से हाल ही में माइकल रोसेन को सम्मानित किया जा चुका है। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? तो ये जो है वो प्रिया एएस को दिया गया है। प्रधानमंत्री मोदी को मिस्र के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ the Nile से सम्मानित किया गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने रिकॉर्ड 190 संशोधनों के साथ भ्रष्टाचार विरोधी विधेयक पारित किया है? तो हाल ही में यह विधेयक जो है लंका के द्वारा पारित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे भारतीय तटरक्षक बल अर्थात इंडियन कोस्ट गार्ड के 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भारतीय तटरक्षक बल के नए महानिदेशक बने हैं Rakesh Pal. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। भारतीय तटरक्षक बल से आपको ध्यान रखना है, इसकी स्थापना कब हुई? स्थापना हुई थी 1978 के अंदर। यहीं पर आपको बता दूं, एशिया ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इनका नाम हो जाता है शेख तलाल। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय भवन कहां पर बनेगा? तो दुनिया का जो सबसे बड़ा कार्यालय भवन है वह भी अपने भारत में ही बनने वाला है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। भारत की अगर बात करूं तो भारत ने 34वां अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड भी जीत लिया है और Bharat global crisis response group में भी शामिल हो चुका है। भारत ने ही कुवैत को हराकर 9वीं बार सैफ चैंपियनशिप भी जीती है। तो इतना फैक्ट आपको भारत से भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीत लिया है? तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जो है वो मोक्ष रॉय ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम का कोच नियुक्त किया गया है? तो भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम का कोच जो है वो हाल ही में रविंद्र बसंतु को नियुक्त कर लिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे रेलवे सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो रेलवे सुरक्षा बल के नए महानिदेशक बने हैं Manoj Yadav. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहां पर जीएसटी भवन का उद्घाटन किया है? तो जीएसटी भवन का उद्घाटन हाल ही में अगरतला के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन, हाल ही में एलआईसी का प्रबंध निदेशक अर्थात एलआईसी के नए एमडी किसे नियुक्त किया गया है? तो एलआईसी के नए एमडी बने हैं Satpal Bhanu. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में एशिया सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया गया है? तो एशिया सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन मालदीव के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्यूएस बेस्ट स्टूडेंट सिटीज 2024 की रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटीज 2024 की रैंकिंग में लंदन देश को शीर्ष पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आपको एक क्वेश्चन और बता देता हूं, एशियाई यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष पर रही है? तो इसके अंदर सिंधुआ यूनिवर्सिटी को शीर्ष पर रखा गया है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश को 400 मिलियन डॉलर का सैन्य सहायता पैकेज देने की मंजूरी दी है? तो हाल ही में अमेरिका के द्वारा यूक्रेन को यह 400 मिलियन डॉलर का सैन्य सहायता पैकेज देने की मंजूरी दी गई है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और यूक्रेन से आपको ध्यान रखना है, यूक्रेन के वर्तमान राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर जेलेंस्की। इन्हें हाल ही में 2022 लिबर्टी मेडल से भी सम्मानित किया गया है। क्रिप्टो करेंसी रखने के मामले में भी यूक्रेन शीर्ष पर रहा है। डिसिडेंट ह्यूमन राइट्स इंडेक्स 2022 यूक्रेन के नागरिकों ने ही जीत लिया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति को जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार भी मिल चुका है। तो इतना फैक्ट आपको यूक्रेन से भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना लागू होगी? तो मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना की शुरुआत जो है वो उत्तर प्रदेश के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने 2023 हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स जीत ली है? तो 2023 के अंदर हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स के विजेता हो जाते हैं Max Verstappen. Option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और बांग्लादेश के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए देव की भूमि बंदरगाह का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो इस बंदरगाह का उद्घाटन मेघालय के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली पोर्ट टैक्सी परियोजना कहां प्रारंभ की गई है? तो भारत की जो पहली पोर्ट टैक्सी परियोजना है इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने प्रत्येक जिले में दो दो लवकुश वाटिका बनाने की घोषणा की है? तो इसका करेक्ट आंसर है राजस्थान। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नीति आयोग ने वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों में पहला स्थान किसे दिया है? तो बड़े राज्यों के अंदर पहला स्थान दिया गया है केरल राज्य को। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार ने किस सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम को नवरत्न का दर्जा दिया है? तो भारत सरकार के द्वारा रेल विकास निगम लिमिटेड को हाल ही में नवरत्न का दर्जा दे दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के स्वच्छ विरासत अभियान को हुडको पुरस्कार 2022-23 प्रदान किया गया है? तो हुडको पुरस्कार 2022-23 जो है वह उत्तर प्रदेश के स्वच्छ विरासत अभियान को दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन दक्षिण कोरिया के अंदर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार लाने के लिए मिशन परिवर्तन कहां पर प्रारंभ किया गया है? तो इस क्वेश्चन को मैं आपको पहले भी करा चुका हूं। मिशन परिवर्तन की शुरुआत बिहार में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार लाने के लिए की गई है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर 2023 किन देशों से संबंधित है? तो अजय वॉरियर जैसे कि आप सभी जानते हैं भारत और ब्रिटेन के बीच होने वाला एक संयुक्त युद्ध अभ्यास है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहां पर मोबाइल दोस्त ऐप शुरू किया गया है? तो मोबाइल दोस्त ऐप की शुरुआत जम्मू कश्मीर के अंदर की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो इसी के साथ हमारी महामैराथन की भी समाप्ति हो चुकी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी है आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। और इस वीडियो की PDF प्राप्त करने के लिए आप नीचे दिए गए लिंक से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Rankers gk. ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद आप इस PDF को वहां से डाउनलोड कर पाएंगे। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो तथा अपना सुझाव भी कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हो। और इसी तरह की मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर की वीडियोस पाने के लिए आप Rankers gk यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। अब मिलेंगे नेक्स्ट किसी वीडियो में। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।